Har Har Mahadev.
Har Har Mahadev.
ऐसा क्यों कहते हैं कि हर किसी के अंदर शिव हैं?
मुझे लगा था कि मेरी भक्ति चरम सीमा पर जा रही है। उस समय जो एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर की थी,
अघोरीज जो होते हैं, कहते हैं कि किसी को आसानी से मिलते नहीं हैं। ऐसा भी कहते हैं कि अघोरी जो हैं, जब तक आपका भाव बिल्कुल प्योर नहीं होगा तब तक आपसे वो बात भी नहीं करेंगे।
रुद्राक्ष के नियम भी होते हैं, काफ़ी फॉलो भी करने चाहिए। फैशन नहीं है रुद्राक्ष पहनना।
चरस, गांजा, चिलम, इन सभी से लोग उनको लिंक करते हैं। तो क्या वाकई में महादेव ऐसे थे? तीसरी आंख दम की लाइक खुल जाएगी तो प्रलय आ जाएगी, कोविड आया या जब लाइक केदारनाथ के लाइक फ्लड्स, वो भी लाइक शिव जी का एक, एक तरीका था हमें याद दिलाने का।
एग्जैक्टली, हर किसी की नियति डिसाइडेड है।
Har Har Mahadev.
Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.
MeeMaa जी, हर हर महादेव का अर्थ क्या है? हम जब कई बार लोगों से मिलते हैं तो लाइक हेलो बोलते हैं, नमस्ते बोलते हैं, but when I meet some people they say Har Har Mahadev, Har Har Mahadev. तो हर हर महादेव का अर्थ क्या है?
काल हर, दुख हर, दरिद्र हर, कष्ट हर, हर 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 महादेव। मुझे लगता है divas जब महादेव का नाम आता है ना, और हर हर महादेव का नाम आता है, तो सबसे पहले तो जो लोग हर हर महादेव बोलते हैं तो they know कि उनके शरीर में कैसा स्पंदन होता है जब हर हर महादेव बोला जाता है। और हम उनके बारे में बात करते हैं जो वास्तव में हमारे सब दुख, दर्द, कष्ट, काल तक, उनको तो स्वयं महाकाल बोला गया है, वो हर लेते हैं।
हरता है,
तो कभी-कभी मैं बोलती हूँ कि थोड़ा शर्म भी आती है आजकल बच्चों को ना, हर हर महादेव या राधे राधे या राम राम बोलने में ना, लेकिन अगर बोला जाए ना, एक बार बोलो, एक बार बोलो, खुल के बोलो एक बार, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, you know something just expands and this is this is Shiv.
वो कूल साउंड नहीं करता है उनके लिए। Har Har Mahadev.
ये हैं शिव।
एक और एस्पेक्ट था कि हर हर महादेव, कि हर किसी के अंदर महादेव हैं, हर किसी के अंदर शिव हैं।
हर किसी के, हर हर के हैं महादेव, हर किसी के हैं महादेव।
ऐसा क्यों कहते हैं कि हर किसी के अंदर शिव हैं, हर किसी के अंदर महादेव हैं?
क्योंकि शिव को जब आप समझना शुरू करोगे ना, तो आपको समझ में आएगा कि शिव वास्तव में है कौन? शिव की ऊर्जा क्या है? कई लोग साकार रूप में देखते हैं, कई लोग निराकार रूप में देखते हैं। अब मैं आपसे सिर्फ वो ही शेयर कर सकती हूँ ना जो मैंने अनुभव किया है। और सबसे अच्छी बात ये होती है कि हम जब वो शेयर करते हैं जो हमने अनुभव किया है, ना कि जो केवल लिखा हुआ है, तब आपको वास्तविकता समझ आती है, तब आपको एक यूनिकनेस समझ आती है। क्योंकि आप मान लो अभी मैं आपको एक माँ काली की तस्वीर देती हूँ और आपने उनके बारे में कुछ नहीं जाना, आज तक कुछ नहीं पढ़ा उनके बारे में, लेकिन आप उस तस्वीर को देखते रहो एंड I am sure कुछ समय बाद आपके कुछ भाव आएंगे, आपके मन में कुछ विचार आएंगे। पहले पहले आपको डर लगेगा उनको देखकर, फिर धीरे धीरे जब आप उनको एक टक देखते रहोगे तो कोई ना कोई आपका ऐसा भाव आएगा। अब वो है आपका अपना अनुभव। लेकिन अगर आपने माँ काली के बारे में कहीं पढ़ा होगा या सुना होगा या बचपन में कोई कहानी ऐसी सुन ली होगी जो डरावनी होगी, तो that will stop you from connecting with her. उस ऊर्जा के साथ आपको कनेक्ट करने से रोकेगी। इसीलिए मैं बोलती हूँ आध्यात्म में आपके इष्ट जो भी हों, किसी आपको किसी भी परंपरा के हों, आप वैष्णव के हों, आप शाक्त के हों, आप शैव के हों, कोई भी आपका इष्ट हो, आप अपना अनुभव लेकर आइए। And I always say this, अंग्रेजी में मैं बोलती हूँ कि आप अपने आप को इतना डेवलप करिए, अपनी इंट्यूशन को, अपनी कॉन्शियसनेस को, अपनी चेतना को इतना डेवलप कर लीजिए कि रियलिटी अनफोल्ड अपने आप होना शुरू हो जाए।
Explain this for the audience.
आप मानते हो आप यूनिक हो और आपकी यात्रा किसी की भी यात्रा जैसी नहीं है।
जी बिल्कुल।
आपके पिता, आपका पुत्र, आपकी पत्नी, जो आपके इतने करीबी लोग हैं जिनसे आप इतना प्रेम करते हो, लेकिन आपको पता है ना कि आपकी अपनी यात्रा है, इतना अनुभव हो गया है। ये यूनिकनेस आपको किसने दी? कहाँ से आभास आया कि मैं सबके जैसा नहीं हूँ या मैं सबके जैसी नहीं हूँ? जब हमें ये आभास होना शुरू हो जाता है ना, तब आप मानो कि आपका कनेक्शन किसी एक सुप्रीम तत्व के साथ हो गया है, उस परम तत्व के साथ आप जुड़ गए हो और अब आप इस भौतिक दुनिया में रहते हुए भी अपनी एक यात्रा पर चल रहे हो।
ये जो अनुभव है कि मैं यूनिक हूँ, ये तो आई बिलीव हर इंसान को होता होगा ना कि as compare to the person next to me मैं थोड़ा उससे अलग हूँ।
स्पेशल हूँ वाली अनुभव नहीं है ये।
एक यूनिक होना और स्पेशल होने में थोड़ा सा अंतर होता है। जब हम स्पेशल अपने आप को मान लेते हैं ना तो अहंकार आ जाता है। अब अगर मैं अपने आप को स्पेशल मान लूं कि मुझे शिव की भक्ति मिली है या मेरे साथ कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस हुए हैं तो मैं स्पेशल हूँ, है ना, तो कहीं ना कहीं अहंकार भाव आ जाएगा, ईगो आ जाएगी। अपने आप को ऊपर समझ लेना और दूसरों को थोड़ा नीचा समझ लेना, ये भाव आध्यात्म का भाव नहीं है। ये भाव ना कृष्ण का है ना शिव का है। जब हम यूनिक अपने आप को समझते हैं तो सबसे पहला भाव क्या आता है ना भक्ति में, ज्ञान के बाद भक्ति तो आएगी, ज्ञान आपको भक्ति की ओर लेकर जाएगा। तो ज्ञान ये बोलता है कि देखो तुम पात्र हो। एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। अब पहले का जीवन क्या था कि भाई अंधेरे में निकले तो एक टॉर्च थी हाथ में, तो डर गए, सांप पड़ा हुआ है, सांप पड़ा हुआ है, फियर आ गया इतना ज़्यादा, रात को नहीं निकलना, सांप पड़ा हुआ है। अब ज्ञान से, भक्ति से एक इतनी बड़ी रोशनी आ गई है, एक दिया हाथ पर लेकर हम ऐसा घूमते हैं कि अब समझ आ गया है कि वो रस्सी है, सांप नहीं है। अभी तक हमें वो रस्सी सांप दिख रही थी तो हम डर रहे थे, अब समझ आ गया है कि वो सिर्फ एक रस्सी है, इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि यूनिकनेस जो होती है वो आपको ये बताती है कि आप इतने यूनिक हो कि आप पात्र हो। You are chosen to be an instrument only. आप केवल एक माध्यम हो, बस।
कि मेरे ज़रिए हो रहा है।
बस।
एट टाइम्स आई फील कि जो मैं काम कर रहा हूँ, कि आपने मुझसे पूछा भी था अभी इस पॉडकास्ट के पहले कि divas आप ये पॉडकास्टिंग क्यों कर रहे हो, इसके पीछे क्या इतिहास, मतलब क्या है इसका back story.
हम्म।
And at times I feel कि आई एम द मीडियम, मेरे ज़रिए जैसे आपसे मेरी बात हो रही है, इसको जो लोग सुन रहे हैं, तो this is possible through me and through us. तो if I have been chosen for this role, मुझे वो काम सही से करना होगा, नॉट फीलिंग कि no what I am the podcaster, वो अहंकार नहीं आना चाहिए। मेरा एक सवाल है, आपने कहा कि आपको अनुभव हुआ और आप उसके ज़रिए आप बात करेंगे। मैंने ऑब्जर्व किया कि कुछ लोग बोलेंगे Radhe Radhe. If you go towards like Vrindavan और मथुरा, वहाँ की वाइब में ही राधे राधे होता है। आई कम फ्रॉम देहरादून, देवभूमि उत्तराखंड, वहाँ से पास पड़ता है ऋषिकेश, हरिद्वार। वहाँ जाता हूँ तो हर इंसान आपसे जब मिलता है तो बोलता है हर हर महादेव। मैं भी उज्जैन गया था फॉर अ टॉक, वहाँ पे गया तो जय महाकाल जय महाकाल। एंड आई ऑब्जर्व कि हर इंसान डिफरेंट डिफरेंट तरीके से चीज़ों को एड्रेस कर रहे हैं। तो पहली चीज़, हम ये कैसे समझें कि मैं किन की लेगेसी या किन गॉड के ग्रुप में आता हूँ, ऐसा समझिएगा कि एक, अम, एक ग्रुप लाइक कृष्ण जी वाला है, एक ग्रुप लाइक, अ, शिव जी वाला है, एक ग्रुप लाइक देवी जी वाला है। तो यू रियलाइज दैट आप जो शिव जी हैं उनसे करते हो connect. That's why you say Har Har Mahadev and you talk a lot about like Shiv ji. Maybe I would connect with some other god और मेरे लिए राम राम ही निकलेगा, राम राम ही निकलेगा। तो ये पहचानना कि मैं इस गॉड को फॉलो कर रहा हूँ, you know it's like an Instagram account कि मैं इन्हें फॉलो करता हूँ, I, I relate with this person, वो कैसे एहसास होता है?
देखो, अ, इसको समझाने के divas बहुत सारे तरीके हैं।
जैसे
सबसे पहले तो मैं आपको यही बोलूँगी कि डेस्टिनेशन सब एक ही है, धाम एक ही है, अल्टीमेट पर्पस एक ही है, वहाँ जाने के रास्ते अलग-अलग हैं। और हर युग में जो अलग-अलग गुरु आए, हर युग में जो अवतार हुए, उन्होंने उसी की बात की, उसी परम तत्व की बात की, लेकिन उस युग के और उस समाज की व्यवस्था के हिसाब से बात की। आ, एक ये तरीका हो सकता है। दूसरा ये तरीका हो सकता है कि अगर मैं इसको फिर किसी एक, अ, एग्जाम्पल के तौर पे समझाऊं कि देखिए, अभी मोतिया मेरी आंखों में तो उतरा नहीं कि मुझे दो नज़र आए, है ना, आंखों में अभी कोई हेरफेर है नहीं।
हम्म।
जिसकी आंखों में कोई हेरफेर नहीं होता ना, उसको सब एक ही दिखता है। ऐसा नहीं है कि मैं अगर हर हर महादेव एंड मैं, मुझे ऐसा लगता है, मैं मानती हूँ कि I am an ardent devotee of Shiva, लेकिन मुझे ये पता है कि शिव शक्ति के बिना अधूरे हैं, तो मैं शक्ति माँ की भी उपासना करूँगी। मुझे ये भी पता है कि हरि से बड़ा कोई शिव का उपासक नहीं और शिव से बड़ा कोई हरि का भक्त नहीं, तो मुझे अपने आप हरि की भी उपासना करनी पड़ेगी। उनके भी रंग में रंगना बहुत अच्छा लगता है, वृंदावन जाकर वो रस को देखना बहुत अच्छा लगता है। अगर मुझे शिव और शक्ति के प्रेम का आभास है और मैंने उस प्रेम का अनुभव किया है, तो श्री राधा जी का जो प्रेम कृष्ण के लिए है वो मैं हर पल फील कर सकती हूँ। नाम अलग हो सकते हैं, परंपराएं थोड़ी अलग हो सकती हैं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप अलग हो सकते हैं, पूजा करने का तरीका अलग हो सकता है, जन्माष्टमी अलग हो सकती है, शिवरात्रि अलग हो सकती है, लेकिन सब कुछ अल्टीमेटली एक ही है, एक ही परम तत्व है। एंड आज अगर हम इन सब चीज़ों को जान भी रहे हैं, आज देखिए, आई मीन इतने अच्छे अच्छे पॉडकास्ट्स हैं and I am very happy that आज मैं आपसे बात कर रही हूँ, I am sitting in front of you and talking.
लेकिन आप ये देखिए कि हम ये क्यों कर रहे हैं, जैसे आपने बोला, क्यों कर रहे हैं हम ये, हम क्या बताना चाह रहे हैं? क्या आप अपना नेम फेम चाहते हो? क्या मैं अपना नेम फेम चाहती हूँ? बिल्कुल भी नहीं। आज अगर हम ये सोचें कि आज काल देश परिस्थिति बोलते हैं ना हम सनातन में, यानी ये समय महादेव ने चुना या ये समय कृष्ण ने चुन लिया कि इस समय पर यहाँ एक ऐसी चर्चा होने वाली है, ऐसा सत्संग होने वाला है जिसमें कि एक वाइब्रेशन जाएगी और जो लोग हमारा ये पॉडकास्ट सुनेंगे, जो हमारे श्रोता होंगे, जो हमारे दर्शक होंगे, हंड्रेड परसेंट उनको ये वाइब्रेशन समझ में आएगी। तो ये जो कार्य होता है, जो हर किसी के निमित्त एक कार्य दिया हुआ है शिव ने, वो कार्य जब हम कर रहे हैं तो उस कार्य से एक, एक सोल्यूशन भी आ रहा है। शायद, शायद कोई अगर ये समझता है कि शिव और कृष्ण अलग हैं तो वो शायद हमारा पॉडकास्ट सुन के उनको ये लगे कि सब एक है। कुछ भी बोलो आप, और ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर आप एक डेटी को फॉलो करते हो तो आपको दूसरी डेटी का नाम लेना बिल्कुल अलाउड नहीं है, ऐसा नहीं है।
अलाउड की बात नहीं है, बात है कि some people are drawn towards it. Example के लिए, मैं शायद चार से पाँच साल का था when I first went to Vaishno Devi, and तब से रात को सोने से पहले मम्मी को इंस्टेड ऑफ गुड नाइट जय माता दी, जय माता दी। आई हैड नो आइडिया कि मैं क्यों बोल रहा हूँ, बट ये बोल रहा हूँ। अभी मैं फिर से गया करीब तीस साल के बाद, and I had the chance, सुबह चार बजे के लिए दर्शन हुए और उसके बाद जो मेन गेट है वो बंद हो गया था आरती के लिए, and I had the privilege to be there for at least half an hour, जो कि बहुत ही रेयर होता है। बाहर बड़ी सी मूर्ति है, वहाँ पे मैं हूँ खड़ा हुआ, उनको देख रहा हूँ, एंड टप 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 टप, and I am like Divas, what has happened to you? Is it because something is going inside of you? तो आई फील कि मैं शायद देवी माँ से ज़्यादा करता हूँ connect as compare to any other like deity. तो मेरा सवाल ये है कि ये चीज़ कैसे होती है कि a person, I may not have tears when I am maybe near like Shiv ji और near like Ram ji, I may look at him from a different lens altogether, but in front of like Mata I am like you know I just like bow down.
माँ, yes,
जैसे आपके आंसू निकल सकते हैं शिव जी के सामने, मेरे शायद ना निकले। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हर इंसान एक डिफरेंट डिफरेंट एक डेटी के सामने बिल्कुल एक सरेंडर कर जाता है?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि हमारी जो आत्मा है, हमारी जो एक अंदर की नीड है, आपको तो नहीं पता ना, आपके प्रारब्ध नहीं पता, आप, आपने जन्म लिया, आपने क्यों जन्म लिया आपको ये भी नहीं पता, लेकिन हर किसी में एक वो स्पिरिचुअल जीन होता है।
और हर कोई अलग-अलग रास्ते से ही होकर आता है उसी डेस्टिनेशन पर। हम रास्ते को क्वेश्चन नहीं कर सकते। इनफैक्ट स्पिरिचुअल जर्नी तो ये कहती है कि the journey is more important than the destination. तो आप किसी भी डेटी के थ्रू आएँ, आप किसी से भी कनेक्ट करें, आपकी वाइब्रेशन और क्या पता माँ की वाइब्रेशन बहुत कनेक्ट करती हूँ। परमहंस योगानंदा जी को आप देख लीजिए, करेक्ट? अ, मुझे लगता है रामकृष्ण परमहंस को देख लीजिए। आप किसी भी बहुत रेवर्ड और जो हमारे respected gurus and saints and rishis हैं, आप देखिए कि उन्होंने एक को पकड़ा लेकिन उसके माध्यम से फिर पूरी सृष्टि को समझ लिया। अब आपकी वाइब्रेशन हो सकता है माँ की वाइब्रेशन के साथ कनेक्ट करें। अब आप देखो कृष्ण भक्त को देखो, आप कितने चंचल होते हैं, उनका स्वभाव देखो किस तरह से, क्योंकि आप जिस डेटी से कनेक्ट करते हो, आम, उनका भाव भी आपके अंदर ऑलरेडी मौजूद होता है, वो तो सिर्फ एनहांस हो जाता है उनसे कनेक्ट करके।
हम्म।
माँ से कनेक्ट करने का मतलब माँ का वात्सल्य आपके अंदर होगा। You would naturally be a very emotional person, क्योंकि माँ को जैसे ही हम माँ बोलते हैं तो वात्सल्य आ जाता है माँ का, एक नर्चरिंग एबिलिटी दिखाई देती है, अगर मैं नॉर्मल सेंस में बोलूँ तो। सो आप अगर कनेक्ट करते हो माँ से तो नेचुरली आप में वो होगा।
अंडरस्टूड। सो अगर लाइक माँ का आपने लिंक किया लाइक वात्सल्य से विद इमोशंस, जो कृष्ण जी का आपने लिंक किया कि being very like fun loving and light hearted, चंचल सा स्वभाव, yes
fun loving and चंचल स्वभाव and naughtiness and you know इधर कुछ कर दिया उधर कुछ कर दिया, लेकिन साथ में देखो ना प्रेम देखो। तो धीरे धीरे जब हम कनेक्ट करते हैं, हम पहले तो जानना भी तो बहुत ज़रूरी है ना divas, मे बी लोगों को पता ही ना लगे कि हम किससे कनेक्ट करते हैं।
ट्रू।
अगर पता लग गया वही है कितना बड़ा सौभाग्य होता है कि अब आप कनेक्ट कर पा रहे हो। हनुमान भक्तों को आप देखिए,
हनुमान भक्त जी जो होते हैं उनका क्या होता है connect?
Power, Strength.
Is a power. And for Shiv ji, because अब ये podcast like about like Shiv ji है, तो जो शिव भक्त होते हैं उनका सपोज अगर आप एक शिव भक्त हो तो what is that connection?
या एक्चुअली ये वाला जो कनेक्शन था ना divas, आ, ये ना डेवलप हुआ है, इवॉल्व हुआ है over time. I think I still don't understand because, um, he makes you experience so much, but जब मुझे लगा था कि मेरी भक्ति चरम सीमा पर जा रही है, उस समय जो एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर की थी शिव से, महादेव से, वो थी इनकी स्टिलनेस। पहली चीज़ जो मुझे like I fell in love with with this thing and this aspect of Shiv was when I used to see him sitting on a rock.
और मैंने बहुत नोटिस किया, इसीलिए मैंने आपको वो एग्जाम्पल भी दिया कि माँ की फ़ोटो अगर आपके सामने रखूँ और आपको नहीं पता माँ कौन है तो आपको क्या-क्या भाव आएंगे। तो जब मैंने उनको देखा तो मेरे अंदर बिल्कुल यूनिक भाव आए थे जो मैंने ना कहीं पढ़े थे, ना मैंने कहीं सुने थे। ऐसा नहीं था कि शिव पुराण में ये लिखा था तो मैंने वो विजुअलाइज किया। This was something which I experienced first hand. तो जब मैंने उनको बैठे हुए देखा तो फर्स्ट थिंग आई रियलाइज्ड, स्थिरता, स्टिलनेस,
मन की स्थिरता, इमोशंस की स्थिरता।
सबसे पहले तो शरीर की स्थिरता। मुझे वो साधना में नजर आए, तो वहां से मुझे साधना का मतलब मालूम चला। साधना, किस चीज को साधना है पहले? शरीर। वो युगों युगों तक ऐसे बैठे रहते हैं, ऐसा पता भी नहीं लगता कि आप सोचिए कि मैंने उनको ध्यान से देखा तो he was like a rock, ऐसा लग रहा था कि वो बिल्कुल पत्थर हैं। फिर उनकी आंखों पर ध्यान गया, उनका चेहरा एकदम समभाव, बैलेंस्ड, कोई इमोशन नहीं था, एक्सट्रीम डिटैचमेंट लगी मुझे। फिर मुझे लगा इतना डिटैच्ड होना ज़रूरी है क्या जीवन में? लेकिन फिर उनकी आंखों पर मेरी दृष्टि गई और उनकी आंखें मैंने एक तिहाई खुली हुई देखी। और मेरा फर्स्ट थॉट था कि विष्णु की आंखें खुली रहती हैं, इनकी आंखें पूरी बंद भी नहीं हैं, थोड़ी सी खुली हैं। मेरा अनुभव था वो, मैं ये नहीं कह रही कि आप भी उसको मानिए, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। हो सकता है it strikes a chord in your heart. I realised कि ये मुझे कुछ कह रहे हैं, और ये उस समय की बात है, बहुत पुरानी बात मैं आपको बता रही हूँ, जब जीवन हर किसी का उथल पुथल में होता है। Life is never smooth, it's not a straight path for anyone.
हम्म।
आप कुछ ढूंढ रहे होते हो तो आपको शिव मिल गए, तो आपने देखा, फिर आपकी नज़रें जब गईं इनकी आँखों पर और आपने देखा कि ये तो एक तिहाई खुली हुई हैं, बाकी बंद हैं, तो आपके मन में उस स्टेट को लेकर क्या भाव आया? मुझे ऐसा लगा कि ये मुझे बोल रहे हैं कि देखो मेरी आंखें कितनी बंद हैं और कितनी खुली हैं, अब तुम्हें यही करना है अपने जीवन में। सिर्फ इतना, जितनी आंखें खुली हैं सिर्फ इतना बाहरी जीवन होना चाहिए, और जितनी मेरी आंखें बंद हैं इतना अंतर ध्यान हो जाओ। Means only one third is what is needed to engage with the outside world. बाकी सब तुम्हारी अपनी अंतर यात्रा। And believe me Divas, I started doing that. I will not say it was ऐसे हो ही नहीं सकता है ना, क्योंकि हम इस भौतिक जीवन में आते हैं, है ना, माँ के गर्भ में होते हैं तो खूब हरि को बोल रहे होते हैं, बस एक बार निकाल दो, एक बार निकाल दो, ये मलमूत्र में नहीं रहा जा रहा, एक बार निकाल दो, बस पूरा जीवन तुम्हारे, तुम्हारा नाम लूंगा, तुम्हारी भक्ति करूंगा ना, बस ये एक बार निकाल दो यहाँ से। और मैं हर बार बोलती हूँ ये बात मत भूलना, क्योंकि जब हम माँ के गर्भ में होते हैं तो हमारी जो भौतिक रिलेशंस हैं, माँ बहुत खुश है प्रेग्नेंट हो गई, फादर इज़ वेरी हैप्पी कि अरे बच्चा आने वाला है, ग्रैंड पेरेंट्स इतने खुश हैं, लेकिन किसी ने पूछा क्या कि जो अंदर जीव है वो तो उस जगह पे बहुत परेशान है, उसको तो वहाँ नहीं रहना है। लेकिन जैसे ही बाहर आए माया ने घेर लिया और वो प्रॉमिस भूल गए। लेकिन बार बार आपके जीवन में परमात्मा आने की कोशिश करते हैं, ज्ञान आता है, गुरु आते हैं आपके जीवन में कि आपको अपना वो वचन याद आ जाए। क्योंकि ये जो प्रारब्ध का सर्कल है ना, कर्म का जो सर्कल है, ये बहुत बहुत विचित्र है। सारा दिन मैं लोगों से मिलती हूँ जो बोलते हैं हमने ऐसा क्या किया है कि हमारे साथ ये हो रहा है।
Very interesting. Um, I had the same question कि यार ऐसा क्यों हो रहा है, and I got to know कि we have a soul contract, कि हम जब यहाँ पे आए थे तो हमने एक अग्रीमेंट साइन किया था और हस्ताक्षर भी किया था कि हाँ मुझे यही पेरेंट्स चाहिए, मुझे ऐसा ही जीवन चाहिए, ऐसे ही लाइक दुख दर्द सब कुछ चाहिए। But when we come over here we forget like कि अरे हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने ऐसा क्या किया। So it has a connection with what you have done in the past.
Yes, absolutely. आपके संचित कर्म हैं, आपके प्रारब्ध कर्म हैं, आपके क्रियामान कर्म हैं, सब कुछ तो ये सिर्फ कार्मिक साइकिल आपका चल रहा है। इसके लिए भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि नाउ जॉइनिंग द डॉट्स, जो आपने मेरे से पहले क्वेश्चन किया कि शिव से मैंने सीखी सबसे पहले स्टिलनेस, कि सबसे पहले तो रुक जा। जब प्रॉब्लम्स आती हैं तो हमें लगता है अभी क्या होगा, अभी क्या होगा ना, सबसे पहले वो बोले रुक जा, वेट, ठहर जा, शरीर को स्थिर करो, स्थिर करो शरीर को, मेरी तरह बैठना सीखो, सांस को, क्योंकि जैसे ही आपका शरीर स्थिर होता है आपका मन शांत हो जाता है।
सांस को भी। सो ट्रू। अगर सांस पे आपका नियंत्रण आ गया तो अपने आप सब चीज़ें होती हैं लाइन। बहुत सही।
इसीलिए आज तक जब मैं किसी को ध्यान करवाती हूँ सबसे पहली चीज़ बोलती हूँ शरीर स्थिर और मन शांत।
ये स्थिरता जब आ जाती है, और ये स्थिरता मैंने वहाँ से मैंने देखी, और मैंने देखा कि वो क्यों अंतर्ध्यान होते हैं हमेशा। माँ बहुत परेशान रहती हैं कि अरे तुम तो बस, imagine having a husband like this, जो सारा time की सिर्फ ध्यान में ही रहे, तो पत्नी कितनी परेशान होती होगी। तो आजकल मुझे लगता है कि कितनी माँ कितनी परेशान रहती होंगी, गणेश, कार्तिकेय, अशोक सुंदरी कितने परेशान रहते होंगे कि अरे मतलब ये तो ध्यान में ही रहते हैं।
हमारे पिताजी <laughs> बिजी रहते हैं।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनकी एंगेजमेंट और पार्टिसिपेशन वर्सेस उनका डिटैचमेंट बड़ा बैलेंस्ड है। वो खुद पर भी उतना ही, क्योंकि वो उनको पता है उनका रोल क्या है। सो, आज अगर हमें ये पता लग जाए कि हमारा रोल क्या है और उस रोल को अच्छे से निभाने के लिए हमारी मटीरियल लाइफ और हमारी स्पिरिचुअल लाइफ का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है।
मैं ये थोड़ा और जानना चाहूँगा कि एक तरफ जो शिव जी हैं, ही इज़ अ फैमिली मैन, और at the same time he is a sannyasi, a perfect blend. ये हर इंसान करना चाहता है लेकिन कर नहीं पाता है। तो what is the way to find this balance of being a family man and also being a sannyasi?
सी, वन इज़ दैट, uh, भगवान ने जब जब अवतार भी लिए या हम जिस भी भगवान को देखते हैं तो, uh, कभी भी हमें सिर्फ ये नहीं बोला जाता है कि आपको सिर्फ अध्यात्म का मतलब है संन्यासी बन जाना या घर बार छोड़ देना। वो आपकी अपनी चॉइस हो सकती है क्योंकि कई मार्ग बने हुए हैं, है ना। तो कई संतों ने अपने घर छोड़ दिए क्योंकि उनके लिए वो कॉलिंग थी। लेकिन तपस्या ये भी है, और ये बहुत कड़ी तपस्या है कि जब आप गृहस्थ होकर भी आप वैराग्य, वैरागी हैं। अब संन्यासी और वैरागी होना एक फिजिकल पोजीशन नहीं है, वो एक आपकी मानसिक स्टेट है, वो आपके मन की अवस्था है। यानी कि संन्यासी की अवस्था क्या होती है, सन्यास किसको कहते हैं? जो समाज का न्यास करे, यानी कि जो समाज को संचालित करे वो संन्यासी होता है। जो सन, जो समाज को दिशा दिखाए, जो परिवार को दिशा दिखाए, उसको संन्यासी कहते हैं।
As per my understanding, जिसने सब कुछ छोड़ दिया वो संन्यासी हुआ।
दैट इज रेनंसिएशन। तो छोड़ना तो फिर अपनी नेगेटिव हैबिट्स को भी तो छोड़ना छोड़ना होता है, तमस को भी छोड़ना छोड़ना होगा। तो आपको क्या छोड़ना है ये भी आपको आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में धीरे धीरे मालूम चलता है। अब पहले अगर आप स्मोकिंग करते हो, आप ड्रिंकिंग करते हो, और आपके लिए एक यही एक बहुत बड़ा एक माइलस्टोन होता है कि आप स्पिरिचुअलिटी में आए और आपने वो छोड़ दिया, तो वो भी तो कहीं ना कहीं रेनंसिएशन है ना।
तो रिनाउंसिंग ऑफ व्हाट, आप किस चीज को छोड़ रहे हो? To evolve yourself. Purpose क्या है ह्यूमैनिटी का, ह्यूमन बीइंग का पर्पस क्या है? एक मनुष्य रेज द वाइब्रेशन, यानी अपनी चेतना को और ऊपर लेकर जाना, स्पिरिचुअली इवॉल्व होना।
Raise the vibration.
तो आज अगर हम यहाँ पर हैं, कल यहाँ जाएं, फिर परसों यहाँ जाएं और दस साल बाद देख पाएं, वो चालीसवें माले से अपने आप को नीचे खड़े होके देख पाएं। तो वैराग्य जो होता है या संन्यास जो होता है वो एक अपनी जर्नी का एक डिटैचमेंट है। जब आपको ये मालूम चलता है that now I am not drenched in the material world, अब मैं आसक्ति का जीवन नहीं जी रहा हूं, अब मेरे लिए पैसा इंपॉर्टेंट है, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है। पैसे के साथ मुझे ज्ञान है कि बीमारी आ सकती है, पैसे के साथ गलत आदतें आ सकती हैं, बहुत तामसिक चीज़ें आ सकती हैं। तो जब ज्ञान होता है तो आप डिटैच्ड होते हो, आपको मालूम है ये है लेकिन ये ट्रांजिएंट है, कल होगा कल नहीं होगा। एक कहानी सुनाऊं आपको छोटी सी।
जी।
ये कहानी भी मैं बहुत सुनाती हूँ अपने सत्संग में, और मुझे लगता है कि इस कहानी से हमें ये मालूम चलता है कि एवोल्यूशन किसको कहते हैं, इस भौतिक जीवन में जीना, और जैसे आप बोल रहे हो ना सन्यासी किसको कहते हैं, तो उसके लिए मैं एक कहानी सुनाती हूँ। डायोजनिस का नाम सुना है आपने?
नहीं।
बहुत प्रचलित सेंट हुए। और अलेक्जेंडर जी, और अलेक्जेंडर की एक कहानी सुनाती हूँ आपको।
चाइना के, चाइना के जो थे। अच्छा।
तो डायोजनिस जो थे उनकी हर एक कहानी और हर एक प्रसंग जो है ना वो हैप्पीनेस पे बेस्ड है कि जीवन का उद्देश्य क्या है, हैप्पीनेस एंड पीस। तो एक बार ऐसा होता है कि अलेक्जेंडर जो हैं, सिकंदर, वो अपने जीवन की आखिरी लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, ऐसा प्रसंग है। और उन उसके लिए कोई उन्हें बोलता है कि देखो तुम जा रहे हो अपने जीवन की आखिरी लड़ाई लड़ने, और एक बहुत बड़े संत हैं डायोजनिस नाम के, उनका आशीर्वाद लेकर जाओ। तो सिकंदर कहता है ठीक है। तो वो जाते हैं, तो डायोजनिस जो हैं वो अपनी एक छोटी सी झोंपड़ी सी है और वहाँ पर एक उनके पास कुत्ता है और एक बीच पर रह रहे हैं, रेत में रह रहे हैं, और मिनिमम है उनके पास। आप ये मानिए कि उनकी उन, उनके शरीर पर वस्त्र भी नहीं है, उनका जो पानी पीने का जो पात्र है वो भी ऐसा है कि बस जैसे मिनिमम, हम जब एक एक हमारी स्थिति आती है ना, हम प्रकृति से मिनिमम लेते हैं, वैसी वाली स्थिति में, और वो संत वहाँ पर हैं। तो जब अलेक्जेंडर वहाँ पहुँचते हैं तो अलेक्जेंडर का सिपाही डायोजनिस के पास जाते हैं और बोलते हैं कि सुनो, तुमको मिलने जो हैं महान सिकंदर आए हैं, Alexander the Great has come to meet you. तो डायोजनीस हंसना शुरू कर देते हैं, खूब हंसते हैं, बोलते हैं ये कौन पागल आदमी है जो खुद को ग्रेट बोल रहा है। तो सिपाही बोलता है अरे तुम संभल के बात करो, तुम्हारा सर काट दिया जाएगा, तुम्हें पता है तुम किसके बारे में बात कर रहे हो। तो कहता है किसके बारे में बात कर रहा हूँ मैं, तो सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि कोई अपने आप को महान कैसे कह सकता है, वो तो सबसे बड़ा बेवकूफ़ हुआ। तो खैर वो सिपाही जाता है और बोलता है अलेक्जेंडर को कि ऐसे ऐसे उन्होंने बोला है। तो अलेक्जेंडर के मन में हल्की सी हलचल होती है, वो बोलते हैं मुझे मिलना है इनसे। तो सिपाही बोलता है आप मिलोगे? उनको लगता है अब तो इसका सर अलग हो जाएगा। बोले नहीं मुझे मिलना है, क्योंकि अलेक्जेंडर के दिल में कुछ होता है। तो जब अलेक्जेंडर वहाँ जाते हैं तो अलेक्जेंडर बोलते हैं कि भाई जो है मैं आपके, आपसे मिलने आया हूँ, आपके दर्शन करने आया हूँ। डायोजनीस बोलते हैं कि क्यों करने आए हो मेरे दर्शन? कह रहे हैं क्योंकि मैं अपने जीवन का एक युद्ध लड़ने जा रहा हूँ। कह रहे हैं क्या होगा उस युद्ध को लड़ने से? बोले मैं पूरी दुनिया फतेह कर लूँगा। कह रहे उसके बाद क्या होगा? उसके बाद विश्राम करूँगा, उसके बाद खुश हो जाऊँगा। तो डायोजनीस कहते हैं विश्राम करने के लिए और खुश होने के लिए तुझे पूरी दुनिया फतेह करनी ज़रूरी है क्या? आ मेरे पास यहाँ बैठ जा, इस रेत में लोटपोट हो जा मेरी तरह, इस कुत्ते की तरह, और देख क्या विश्राम की स्थिति आती है, क्या खुशी मिलती है। उस समय कहते हैं कि अलेक्जेंडर के मन में आया कि इस जन्म में तो नहीं, अगले जन्म में मैं डायोजनीस बनना चाहूँगा। उनके मन की ऐसी स्थिति हुई उस समय। तो सिकंदर उन्हें कहते हैं कि इस जन्म में तो नहीं, पर मैं तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा, लेकिन तुमने अपनी इस बात से अलेक्जेंडर का दिल जीत लिया, सिकंदर का दिल जीत लिया। बोलो क्या मांगते हो, कुछ भी मांग लो मुझसे, मैं तुम्हें दूंगा। तो डायोजनीस कहते हैं तुम मुझे क्या दोगे? कह रहे नहीं कुछ भी मांगो। तो वो बोलते हैं कि थोड़ा साइड हो जा। तो अलेक्जेंडर डजेंट अंडरस्टैंड। कह रहे हैं जो सूर्य की किरण मुझ तक आ रही थी तूने वो भी रोक दी, तो थोड़ा हट जा, मुझ तक आने दे उस सूर्य की किरण को। और ऐसा बताते हैं कि अलेक्जेंडर उसके बाद बहुत विचार, सोच विचार में पड़ जाता है। और एक्चुअली ये जो युद्ध था इसके बाद कहते हैं कि अलेक्जेंडर की मृत्यु और डायोजनीस की मृत्यु सेम दिन होती है। And then they meet on the energy level, and then the exchange happens where Diogenes says कि देख मैंने तुझे बोला था ना, जीते जी खुश हो जाता, जीते जी विश्राम कर लेता, क्योंकि कब ये यात्रा हमारी आखिरी यात्रा हो, हम सोच के बैठे हैं ना, हम ऐसे ऐसे करेंगे, five year plans, ten year plans, लेकिन क्या पता कब ये यात्रा हमारी आखिरी यात्रा हो। तो अलेक्जेंडर का उसके बाद फिर सबको पता है कि जब उनकी अंतिम यात्रा निकली तो उनके हाथ खोल दिए गए कि कुछ नहीं लेकर जा रहे, अलेक्जेंडर द ग्रेट जैसा योद्धा भी अपने साथ कुछ नहीं लेकर जाता। यानी कि ये आध्यात्मिक कहानियां हैं, ये हमें बताती हैं कि जीवन में, इसी जीवन में, ये जो जीवन हमें मिला है, इसी में हमें इवॉल्व होना है, इसी में हमें ऊपर उठना है, अपनी चेतना को परम चेतना से जोड़ने का कम से कम कोशिश तो कर सकते हैं हम। And what is the end goal Divas? क्या है एंड गोल? हम आज भक्ति भी कर रहे हैं, हम आज ज्ञान में भी हैं, आप पॉडकास्ट कर रहे हो, मुझे लगता है शिव सुन रहे हैं, शिव बोल रहे हैं, शिव देख रहे हैं। एंड गोल क्या है? हैप्पीनेस, शांति, एक सहजता रहे दिल में। आज का दिन याद रहे हमें कि हम जो आज मिले थे वो हमने कुछ उनके निमित्त कुछ ऐसा काम कर दिया, बस इतनी सी तो बात है। तो जब हम इनके करीब होते हैं, हमें ये ज्ञान आना शुरू हो जाता है और हम फिर अपने रास्ते पर धीरे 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 चलते हैं, जहां पर वो तपस्या और सन्यासी और बैलेंस हो जाती है लाइफ कि ना आप आसक्ति में हो ना विरक्ति में हो, आप अनासक्ति में हो। भगवान श्री कृष्ण ने भी अनासक्ति की बात की भगवत गीता में। उन्होंने बोला बीच के रास्ते पर चलो, मैं भी मिलूंगा और तुम्हारे सारे ड्रीम्स, एम्बिशंस, पैसा, बंगला, गाड़ी सब पूरा हो जाएगा, लेकिन वहां मैं भी मिलूंगा क्योंकि मैं तुम्हें ज्ञान दूंगा। धर्म क्षेत्र, मैं भगवत गीता को मानती हूं कि ये कुरुक्षेत्र से धर्म क्षेत्र की यात्रा है। हर किसी के लिए आज भगवत गीता का ज्ञान बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुरुक्षेत्र द्वंद्व था ना, करूं या ना करूं, करूं या ना, किसका जीवन द्वंद्व नहीं है आज। अर्जुन की स्थिति सबकी स्थिति है, मारूं या ना मारूं, मेरे अपने हैं, गलत काम कर रहे हैं, क्या करूं। तो जब हमारे जीवन में प्रभु का ज्ञान आता है तो हम इस कुरुक्षेत्र की यात्रा पे चलते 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 धर्म क्षेत्र की ओर जाते हैं और इसी को संन्यास बोलते हैं, इसी को तपस्वी बोलते हैं, इसी को रिनंसिएशन बोलते हैं कि आज आपके जीवन में कुछ भी गलत नहीं है, वो आपने छोड़ दिया है। आज आपके जीवन में केवल वो है जो सतोगुण है, जो प्योर है।
तो ये भी तो एक स्टेट होती है ना परमात्मा की, purity, you are aligned with purity.
अधिकतर लोग इसको समझ नहीं पाते एंड जो इंटॉक्सिकेशन है उसमें फंस जाते हैं। लोग लिंक करते हैं कि जो महादेव हैं उनको लोग की एक इमेज बना रखी है कि चरस, गांजा, चिलम, इन सभी से लोग उनको लिंक करते हैं। तो क्या वाकई में महादेव ऐसे थे या फिर लोगों ने ऐसी इमेज बना रखी है and they have taken the privilege कि ठीक है जब महादेव कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं?
अगेन, ये सब चीज़ों को समझाने का और इनका तर्क कुतर्क तो देखो चलता रहेगा, वो तो आजकल तो तर्क और कुतर्क ही रह गया है सिर्फ। हम ज्ञान की बात करते कभी-कभी हिचक भी आती है बात करते हुए कि करी जाए या ना करी जाए, क्योंकि लोग समझने की बजाय उस पर कुतर्क शुरू कर देते हैं। देखो, अ, जब हम भगवान को, सबसे पहले तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें बिल्कुल भी भगवान के बारे में ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। हम ये ना भूलें कि हम भगवान के बारे में बात कर रहे हैं, भगवान के बारे में। आजकल भगवान को बहुत कैजुअल बना दिया है, कोई कुछ भी बात कर देता है। शिव क्या कृष्ण के बारे में कि वो रासलीला करते थे तो हम भी तो कर सकते हैं, है ना। श्री राम, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के बारे में कि उन्होंने तो अपनी पत्नी को बहुत तंग किया भाई, अपनी पत्नी को निकाल दिया घर से। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ बोलने से पहले गलत कर्म अर्जित ना हो जाएं, हमें पूरा अध्ययन, पूरा ज्ञान और पूरी भक्ति से इस बात को सोचना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, जब कोई एक कहानी generation to generation, generation to generation, आप सोचो आप डम शरड्स खेल, डम शरड्स खेलते हो, पांच लोग बैठे होते हैं और छठे इंसान तक वो शब्द भूल जाते हो, वो सेंटेंस ऊपर नीचे हो जाता है। तो आप सोचो हमारी भगवानों की कहानियाँ, माइथोलॉजी या वेद उपनिषद कब से चलते आ रहे हैं। तो जब एक ने सुना, दूसरे को सुनाया, फिर तीसरे ने सुना, फिर चौथे को सुनाया, तो कुछ तो चेंजेस हो गए। दूसरी बात, मैं हमेशा ये बोलती हूँ कि episode is not equal to श्लोक या वर्स। जो आपने टीवी पर एपिसोड देखा है, आपने हर हर महादेव का कोई एपिसोड देख लिया या कोई आपने कोई मूवी देख ली, episode can never be equal to the original verse.
ठीक है ना? कुछ उसने भी ये थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के दिखा दिया और कुछ हम समझ नहीं पाए। और समझाने का तरीका सिर्फ इतना है कि किसी पर अपने विचार थोपे ना जाएं। सिर्फ इतना तरीका है कि देखिए, कृष्ण ने रासलीला की, रासलीला का शायद मतलब नहीं पता, लेकिन जिससे पहले आप रासलीला के बारे में पढ़ें या उसका अनुभव करें या जानें या गुरुओं के पास, संतों के पास बैठकर उसके बारे में जानने की इच्छा रखें, इतना तो समझ लें कि कृष्ण ने गोवर्धन अपनी छोटी उंगली पर भी उठाया था। क्या आप वो गोवर्धन उठा पा रहे हैं? क्या आप आज अपने पूरे परिवार का बोझ भी उठा पा रहे हैं? आजकल तो परिवार का बोझ उठाने लायक भी लोग नहीं रहे।
It's more like people are picking up और बीइंग वेरी लाइक सिलेक्टिव कि अच्छा अगर राम जी ने ऐसा ऐसा किया, उससे पहले जो उन्होंने चीज़ें करी हैं, जो मर्यादा का पालन किया है, क्या आपके अंदर वो कैरेक्टर है to live that life?
सिलेक्टिव लर्निंग, exactly, हाँ। और यही, यही मुझे लगता है कि, अम, अब, अब मुझे लगता है इस युग की अच्छी बात ये भी है कि बहुत सारा ज्ञान है। अब ज्ञान ढूंढने हमें, गुरुओं को ढूंढने हमें जंगलों में नहीं जाना पड़ रहा। पहले तो क्वालिफिकेशन भी हुआ करती थी कि आप एज अ शिष्य क्वालिफाइड हो क्या इतना ज्ञान लेने के लिए, एक मर्यादा है गुरु की, शिष्य की। अब तो देखिए ना कितना ज्ञान अवेलेबल है। तो इसको हम एक, अ, बून मान लें, इसको हम सौभाग्य मान लें, लेकिन कुतर्क में ना पड़ें। अब महादेव के लिए लोग कहते हैं ये, लेकिन मैं ये मानती हूँ कि महादेव अगर पॉइजन है, अगर हम किसी भी तरह की इंटॉक्सिकेशन को पॉइजन मानते हैं, तो मैं तो सबसे पहले ये कहती हूँ कि आप नीलकंठ को देखिए। उन्होंने अमृत मंथन के समय विष लेने कोई नहीं आया, रत्न लेने बाकी सब लोग आ गए, कामधेनु गाय दे दो, है ना, लक्ष्मी दे दो, सब आ गए, लेकिन विष के लिए तो केवल महादेव आए। आज अगर वो विष महादेव ना ग्रहण करते, अपने कंठ में ना रखते, तो आज आप सोचिए पूरी सृष्टि का क्या हाल होता। तो जब महादेव, स्वयं महादेव ने इस सृष्टि को बचाने के लिए विष अपने कंठ में रखा हुआ है, तो अगर कहीं ना कहीं सोमरस का वर्णन आया है या कहीं ना कहीं कैनबिस का वर्णन आया है, तो उसके आगे पीछे की कथाएं होंगी ना। तो हम क्यों सिर्फ एक उठाकर और उसको आज अपने लाइफस्टाइल को सूट करने के लिए उसको बोलते हैं हाँ ये जस्टिफाइड है। श्री राम की आप लीजिए, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, श्री राम जैसा बेटा, श्री राम, अ, जैसा भाई, श्री राम जैसे पिता, श्री राम जैसे पति, बहुत सारे हैं ना वर्णन। कोई रीजन रहा होगा कि वो राजा राम से मर्यादा पुरुषोत्तम राम बन गए। तो जब वो आप पढ़ेंगे तो आपके ये सारे जो सवाल हैं और जो हम सो कॉल्ड अपने आप को बहुत ज्ञानी या इंफॉर्मेटिव बनाना चाहते हैं ना दुनिया के सामने, ये बंद हो जाएगा। और भक्ति की सबसे बड़ी, भक्ति की पराकाष्ठा क्या है मालूम है divas? भक्ति की पराकाष्ठा है, हाँ प्रभु ने जो किया होगा किया होगा, उनकी लीला होगी। हर चीज में तो उनकी लीला है, सरेंडर।
सरेंडर।
हर चीज में तो प्रभु की लीला है, हर चीज में उनकी लीला चल रही है।
जब कभी भी आई थिंक ऑफ कि जो हो रहा है उनके थ्रू हो रहा है, मैं सिर्फ एक माध्यम हूँ, आप सरेंडर करना चाहते हो, तो a part of you says कि अगर वो ही सब कुछ कर रहे हैं तो फिर व्हाट आर यू डूइंग? आपके नियंत्रण में क्या है, आपके कंट्रोल में क्या है, if it is all being done through me.
So, uh, एक हम आते हैं डिवाइन विल के साथ और एक हमें दी जाती है फ्री विल. दो होती हैं, है ना। अब डिवाइन विल तो उन्होंने सबको दी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसके लिए कुछ को चुना गया है, लेकिन काम होता है फ्री विल का। इंपॉर्टेंट है आपके क्रियामान कर्म, जिससे आपका आज का भाग्य बन रहा है। तो जब सबके पास ये एक्सेस है, आप मानिए आज सबके पास स्मार्टफोन है, ठीक है, इजी है ना आजकल ले लेना। क्या करते हैं हम वाईफाई को कनेक्ट करने के लिए? सब लोगों के पास एस एस आई डी आती है, आप अपना वाईफाई ऑन करिए, एस एस आई डी पे कनेक्ट कर लीजिए, आप कनेक्ट हो जाएंगे। आजकल तो टेक्नोलॉजी भी ये बता रही है कि देखिए साइंस हमेशा से थी, आज टेक्नोलॉजी सिर्फ उसको वैलिडेट कर रही है। सेम वे ये कनेक्शन हर किसी के पास है, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी फ्री विल से उस कोड को कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट हो जाते हैं। तो ideal situation is your free will is aligned to God's will. जो आप कर्म कर रहे हैं, वो जो कर्म वो करवाना चाह रहे हैं आपसे, उसके साथ अलाइन हो गया। ये आइडियल सिचुएशन होती है। कर्म तो करना है ना, कर्म तो करना है, कार्य करना है, हम खाना भी खाना है। अब कोई स्पिरिचुअल इंसान, कोई पहले ज़माने में आप देखिए, आज हम ऐसे योगियों के बारे में सुनते हैं जो बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल से जिन्होंने खाना नहीं ग्रहण किया है, पानी नहीं पिया है, अपनी श्वास भी बहुत लिमिटेड कर ली है।
Do you feel that जो ऐसे लोग होते हैं, I I I often like find them in Rishikesh in Haridwar, जो बाबा लोग बैठे होते हैं कि they are more evolved than us. मुझे लगता है कि हम अभी भी उस भोगने वाले लूप में फंसे हुए हैं and they are much more evolved कि उनको अब उससे फ़र्क ही नहीं पड़ता है।
आई विल नॉट से फ़र्क नहीं पड़ता है, आई विल से कि they have tasted what is death. मैं एक चीज़ बोलती हूँ divas, यस, कि life is a illusion and death is reality.
टेस्टेड डेथ, Okay,
हम सब जीवन जीते हैं लाइफ को सेट करने के लिए। जब मतलब सारा जो हम भोग है ये सारा लाइफ ही तो है हमारी, तो ये इल्यूजन है।
लाइफ को सेट करना मतलब
ज्ञान हमें बताता है, ध्यान, जब आप ध्यान करते हो, देखो ज्ञान के आगे अभी जो हम एस्पेक्ट्स नहीं टच कर रहे हैं वो है मंत्र आपके साथ क्या करते हैं, ध्यान आपके साथ क्या करता है। और हर महर्षि पतंजलि ने भी आपको ये बताया, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि, यानी कि हम अपने आप को इवॉल्व कर रहे हैं तो हमारा रास्ता क्या है। तो जब हम जगत को मिथ्या हमें समझ आ जाती है कि ये सब मिथ्या है, आज जो लोग आपको आपकी बहुत तारीफ कर रहे हैं, कल वो लोग आपको ट्रोल भी कर सकते हैं, करेक्ट? इतना तो सोशल मीडिया पे भी अब समझ आ गया है ना। तो ये तो हमारे शास्त्रों ने बहुत पहले बोल दिया था, निंदा स्तुति एक समान। कोई आपकी निंदा करे या कोई आपकी स्तुति करे, आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। यानी कि इतनी बड़ी इस स्टेटमेंट में ये छुपा हुआ है कि जगत मिथ्या है, इजंट इट? कि जो हम जी रहे हैं, जो हम इतनी प्लानिंग करते हैं, अब हम बताओ अपने फाइनेंशियल प्लान्स बना रहे हैं कि पाँच साल दस साल मेरा पैसा डबल हो जाएगा, एस I Ps में डाल दो, म्यूचुअल फंड्स में डाल दो, प्रॉपर्टी में डाल दो। ठीक है, वो भी बहुत अच्छी बात है, करो, लेकिन साथ में एक और चीज़ ध्यान रखो कि हमारे पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है कि हम पाँच दस साल जीने वाले हैं। कोई नहीं लेके आया ये सर्टिफिकेट, ये शिव ने अपने पास रखा हुआ है, श्वास उनके पास है गिनी हुई। तो ये जब ज्ञान होता है ना, तो हम बड़ी बैलेंस्ड लाइफ जीते हैं, हम एक तरफ को रुझान नहीं कर लेते अपना। वी रिमेंबर कि well we are making the plans, वो करना है हमें, अपने बच्चों के लिए सब कुछ संचालित करना है, सब कुछ करना है, बच्चों को एजुकेट करना है, लेकिन डिवाइन विल भी है।
डिवाइन विल भी है।
मुझे ये भी ज्ञान होना चाहिए कि शायद कल हो ही ना, तो तब तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो शिव ने ये ज्ञान बहुत अच्छे से दे दिया कि कुछ भी अगर छोड़ना पड़े तो तकलीफ नहीं होनी चाहिए, कुछ भी तुम्हारा नहीं है। तो जब आप कुछ छोड़ते हो, मानो कुछ समय के लिए आपने कुछ रंग छोड़ दिया, कुछ समय के लिए आपने कुछ मीठा छोड़ दिया, क्योंकि जब हम आध्यात्मिक पाथ पे होते हैं तो कुछ कुछ सैक्रिफाइसेस हमें करते रहने चाहिए, है ना। कभी रंग छोड़ दो, कभी कोई फ्रूट छोड़ दो, बस छोड़ दो, अपनी विल पावर को टेस्ट करो। लेकिन एक्चुअली आपका सबकॉन्शियस माइंड, आपका जो अवचेतन मन है, वो उस समय क्या वायर क्या हो रहा है आपके अंदर कि मेरे लिए कुछ भी छोड़ना मुश्किल नहीं है। टू द एक्सटेंट दैट जिस दिन मुझे ये शरीर छोड़ना पड़ेगा तो भी मेरे लिए मुश्किल नहीं होगा।
अंडरस्टूड। आपने मंत्र का जिक्र किया था अभी, जो महामृत्युंजय का जाप है वो कहा था बचपन में कि अगर आप इसे करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। इस जाप से होता क्या है और किन लोगों को करना चाहिए?
मंत्र कुछ ऐसा नहीं है, मंत्र सब लोग कर सकते हैं। जो मंत्र है ना, मंत्र एक एनर्जी है जो उस डेटी को कॉल करता है, राइट। मंत्र देवता खुद हैं। एक्चुअली अगर आप देखा जाए कि मंत्र का मतलब क्या है, आपने अपने बच्चे का नाम रखा, वो मंत्र ही तो है। आप अपने बच्चे को जितनी बार बुलाओगे उस नाम से वो आएगा ना,
हम्म,
तो इन अ वे आप चैंट कर रहे हो। इसीलिए हम बोलते हैं नाम बहुत ध्यान से रखो, क्योंकि it is as good as mantra chanting.
हम्म। तो आप कह रहे हो कि जो भी नाम है उसका एक फ्रीक्वेंसी है, उसका एक वाइब्रेशन है।
Yes, यस.
हम जब ओम कहते हैं तो वाइब्रेशन के ज़रिए वी फील बेटर। नहीं है ही।
ओम तो खैर है ही पूरी, पूरे, हाँ,
ऐसे ही जो भी सारे मंत्र होते हैं उन सब की वाइब्रेशन होती है एंड उससे we connect with the deity.
with the deity, and that vibration is the same and the mantra is the deity herself or himself. इसीलिए जो पंचाक्षरी मंत्र है हमारा, नमः शिवाय है ना, पंचाक पांच अक्षर है ना इसमें, ये शिव के ये पांच एलिमेंट्स मान लीजिए आप, शिव के पांच एस्पेक्ट्स मान लीजिए।
जी। हम्म,
ये जब भी आप नम ओम जोड़ दीजिए उसमें, आप ओम नमः शिवाय का जब भी जाप करते हो तो एक्चुअली आप कनेक्ट कर रहे हो उस फ्रीक्वेंसी के साथ, उन पंच महाभूतों के साथ, उस एस्पेक्ट के साथ जो आपको उस डेटी की एनर्जी को फील करवाता है।
हम्म,
अभी देखिए दिवाली गई है तो सबने श्रीम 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 का जाप किया है ना, क्योंकि लक्ष्मी के बीज मंत्र हैं श्रीम।
हम्म,
तो जब भी, इसीलिए हर डेटी का एक मंत्र है।
Okay.
तो जब इन्वोक करना होता है आपको, उस डेटी को आपको इन्वोक करना है, आप उस मंत्र का बार बार जाप करते हो, अमुख भी करते हो, आपके मन में वो चलते रहना चाहिए हमेशा।
हम्म
तो वो डेटी की एनर्जी आपके साथ हमेशा रहती है। That is why mantras are very important. गुरु मंत्र क्यों दिया जाता है? <coughs> आपके गुरु आपको एक मंत्र क्यों कान में फूंकते हैं? क्योंकि वो आपके गुरु का आपके साथ कनेक्शन होता है और आपका गुरु, आपके गुरु को ये पता है कि आपको किसके साथ कनेक्ट करना है। तो गुरु बेशक अपना अपना शरीर छोड़ दें, लेकिन आपको वो मंत्र दे जाते हैं। मंत्र is like that ATM. So whenever you you chant the mantra, जब भी आप जाप करोगे तो आप तुरंत कनेक्ट हो जाओगे। सो, कोई भी मंत्र हो, महामृत्युंजय मंत्र, महामृत्युंजय तो खैर मंत्रों में मंत्र है, क्योंकि आ, ये आपको जन्मों जन्म के प्रारब्ध से, fear of death, unknown fears, जब कोई ऐसी मुश्किल आ जाए तो आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। लेकिन मंत्र सब एक जैसे हैं और बहुत पावरफुल हैं मंत्र, और मंत्र बच्चों को ज़रूर सिखाने चाहिए। गुरुकुल में जो ज्ञान मिलता था वो मंत्रों का ही मिलता था।
हम्म हम्म
आप सब सब जब डिसाइपल्स बैठ के, सब शिष्य बैठकर जब कोई मंत्रोच्चारण करते थे तो आप सोचिए इनटू सो मैनी मल्टीपल्स इतनी वो एनर्जी क्रिएट हो जाती थी। आपकी जगह पवित्र हो जाती है, आपके घर की दीवारों तक में वो मंत्र की वाइब्रेशन जाती है, आपका घर बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली वाइब्रेट करता है। तो मंत्र has the power of invoking the deity and keeping you connected to that energy.
Got it. मुझे मंत्र तो आया समझ। When I see you, आपने रुद्राक्ष की माला पहनी हुई है। कुछ लोग कहते हैं कि एक दो मुखी और चार मुखी, दोनों में क्या फ़र्क है, किसके लिए क्या सूटेबल है और इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। मैंने ये भी सुना है कि जो रुद्राक्ष है वो शिव जी के आंसू से बनी है, ऐसी भी कहानियाँ सुनी हैं। इसमें कितनी सच्चाई है और क्या कहानी है इसके पीछे?
देखो, कहानी नहीं है इसके पीछे। इसके पीछे एक बिल्कुल सिंपल सा एक एक कनेक्शन है। जैसे आपने देखा है कृष्ण भक्त तुलसी की माला हमेशा अपने कंठ में धारण करते हैं, वो उनकी पहचान है, ठीक है। ऐसे ही जितने भी शिव भक्त होते हैं उनको रुद्राक्ष बहुत प्रिय है। कहानी ये कहती है कि ये महादेव के आंसू हैं और रुद्राक्ष जो है, अब तो बहुत रिसर्च भी हो रही है। इनफैक्ट मैं ही एक यूनिवर्सिटी से जुड़ी हुई हूँ जहाँ पर रुद्राक्ष पर बहुत बड़ी रिसर्च हो रही है और इसकी मेडिसिनल और स्पिरिचुअल क्वालिटीज़ के बारे में बहुत शोधन हो रहा है। यहाँ पर नहीं, बाहर भी बहुत शोधन हो रहा है in the western countries. Yes, क्योंकि तुलसी हो, चंदन हो या रुद्राक्ष हो, जब भी आप कोई ऐसी चीज़ धारण करेंगे तो उसके गुण, क्योंकि ये हमारे शरीर को टच हो रही है, तो उसके गुण आपके अंदर आएंगे ही आएंगे। आप कुछ भी पहनते हो, आप सोना पहनते हो, आप चांदी पहनते हो, और जब वो आपके शरीर को टच करता है तो उसकी वाइब्रेशन, उस मेटल की वाइब्रेशन आपको हील करती है। इसीलिए हम बोलते हैं ना कि भाई हम अपने सनातन में बोलते हैं कि पेट के नीचे के हिस्से में हमें चांदी पहननी चाहिए और ऊपर के हिस्से में हमें सोना पहनना चाहिए, क्योंकि वो हमारे जो पांच प्राण हैं उसको रेगुलेटेड रखता है, हील करता है हमें। आपने देखा होगा हमारे, अ, सनातन में, अ, जो लड़कियां हैं, वो मैरिड लड़कियां, वो बिछुए पहनती हैं, पाजेब पहनती हैं, सिल्वर की होती हैं।
सिल्वर की होती हैं
Gold is not allowed. And इसमें कुछ वो नहीं है कि वाई गोल्ड, क्योंकि इसका सारा एक साइंटिफिक लॉजिक है। आज, आज विज्ञान भी ये मान रहा है कि हमें समहाउ ये पता था, पहले से पता था हमें कि हमारे शरीर के लिए कौन सा मेटल अच्छा है, ऋतुओं में क्या खाना है क्या नहीं खाना है, है ना। सेम वे जब आप तुलसी की माला पहनते हो या आप रुद्राक्ष की माला पहनते हो, उसको पहनते ही उस सीड का वाइब्रेशन आप कैच कर पाते हो और आपके शरीर में उसकी ऊर्जा आ जाती है। और मैं इसको थोड़ा सा और अलग तरह से देखती हूँ कि जब आपने रुद्राक्ष पहन लिया, रुद्राक्ष के नियम भी होते हैं काफ़ी, फॉलो भी करने चाहिए। फैशन नहीं है रुद्राक्ष पहनना, जैसे तुलसी की माला पहनना फैशन नहीं है, है ना। तो हमें नियम भी पता होने चाहिए। लेकिन मैं इसको अब एक और तरीके से देखती हूँ। मैं ये देखती हूँ कि जब आपने हाथ में रुद्राक्ष पहन लिया, आपने गले में रुद्राक्ष धारण कर लिया, अब जब जब ये हाथ उठेंगे ये कुछ गलत काम कर ही नहीं सकते। तब तब महादेव आपको दिखाएंगे कि देखो तुमने मुझे धारण किया हुआ है, तो अब इन हाथों से ये कर्मेंद्रियां, ये ज्ञानेंद्रियां, organs of action, organs of perception, अब इनसे तुम कुछ गलत नहीं कर सकते। ये एक रिमाइंडर होता है हमारे लिए कि ये आपके साथ हैं, तो अब आपके हाथ केवल वो कर सकते हैं जो कल्याणकारी है। अब ये हाथ कुछ गलत काम नहीं कर सकते।
क्या ऐसा भी है कि we always look at like Shiv ji as a destroyer. लोग बहुत डरते हैं कि शिव जी से बहुत डरते हैं।
आप डरते हो?
I am the like chill <laughs> कि सब सब अच्छे हैं, सब लाइक साथ हैं। I would say कि had you asked this question to me a few years back, I would have said yes. But पिछले कुछ सालों में I have realized कि ब्लेसिंग है मेरे ऊपर, तभी मैं जो कर पा रहा हूँ वो कर पा रहा हूँ। तो I have faith now, not like fear. होता है ना कई बार कि मैंने ऑब्जर्व किया था बड़े होते हुए कि घर पे ये नहीं करना वरना ये हो जाएगा, तो बहुत ही लाइक डर के साथ जी रहे थे। एंड I said ममा, मतलब अगर आपका इतना विश्वास है, आप रोज़ सुबह उठ के पूजा पाठ करते हो, तो अगर हम लोग फेथ से ऑपरेट करें instead of fear, it's much better.
तो मुझे तो अब एहसास हो गया कि हाँ किसी का हाथ है तो डर किसी का नहीं है, सब पे विश्वास है कि हाँ सब साथ दे रहे हैं किसी न किसी फॉर्म में। तो मेरा सवाल ये था कि लोग जो शिव भक्त होते हैं या शिव जी को जो मानते हैं, इज़ इट बिकॉज दैट वो बहुत ही स्ट्रिक्ट हेड मास्टर हैं कि बस <laughs> dare you mess with me?
But why would anyone believe someone who is so strict? ये भी तो सोचो।
फियर है ना, डर से तो हर कोई कांपता है।
मतलब आप ये बोल रहे हो कि अगर मैं उनसे इतना प्रेम करती हूँ और अब विश्वास है कि वो भी मुझसे प्रेम करते हैं तो मुझे फियर होगा, मतलब फियर इंस्टिल्ड नहीं है। This is not fear instilled. वो ना एक हमने भू-, भूमिका सी बना दी है,
हाँ, बिकॉज उनका जो ऑरा है, again as we discuss initially कि जो लाइक कृष्ण जी हैं, जो उनका परसेप्शन है बहुत ही लविंग, बहुत ही फ्रेंडली, बहुत ही लाइक मस्त मौला, एंड एक तरफ शिव जी हैं कि you know very serious, dare you mess with him, he is that like senior guy in the entire hierarchy कि बिल्कुल ये बॉस है, ऐसा फीलिंग होता है एक आम भाषा में, which is <laughs> which is true.
which is true, which is true also, which is true also. I will not say that no. He is, yes, he has a very different, uh, personality, uh, as we see it, क्योंकि हमें देखना बहुत ज़रूरी है मानने के लिए ना।
हाँ।
अब वो, अब हम इस युग में हैं जहाँ पर देखना बहुत ज़रूरी है। जैसे मंदिर में जाकर उस डेटी को देखना बहुत ज़रूरी है, वरना कैसे विजुअलाइज करेंगे कि वो कैसे दिखते हैं। Uh, डिस्ट्रॉयर, यस, uh, इनफैक्ट, uh, बहुत शोधन हो रहा है, अब साइंस भी इस बात पे शोधन कर रही है। हम बोलते हैं ब्रह्मा जी ने रचना की, विष्णु जी ने पाला, प्रिजर्व किया, और शिव जो हैं वो डिस्ट्रॉयर हैं। और आज तो क्वांटम साइड भी और विज्ञान भी इस बात को मान रहा है। इनफैक्ट, uh, कार्ल सेगन की किताब अगर आप पढ़ें, कॉस्मोस, एंड वो एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं और, um, यू नो बहुत बड़े शोधन उन्होंने किया है। In fact he was um, very surprised that, uh, how could we figure out, how could Sanatan figure out this vicious cycle, you know, that everything is cyclic. जो आज साइंस, uh, बता रहा है वो ऐसा कैसे है कि हमें ऑलरेडी पता है कि सब कुछ साइक्लिक है, जीवन मृत्यु, जीवन मृत्यु, यू नो, ब्रह्मा विष्णु महेश, ये साइक्लिक कैसे है? तो वो बड़े इम्प्रेस हुए थे हमारे, अ, संस्कृति से, और उन्होंने बहुत बार जो है भारत का जिक्र भी किया है। उन्होंने ये बोला कि ही इज़ अमेज्ड कि, अम, हमारे ऋषियों ने time की कैलकुलेशन, काल की calculation, age of the universe बता दी हमने, where we said that, you know, one day of Brahma is equal to 8.4 billion human years. ऐसे कैसे करते हैं हम, यू नो? तो आप सोचो कि कुछ तो है, राइट? डिस्ट्रॉयर की जब हम बात करते हैं आज के संदर्भ में, and Divas, I really want to say this on your platform कि हम जो भी बात कर रहे हैं उसको हम आज के संदर्भ से रिलेट करें कि आज क्या एप्लीकेबल है, आज इन चीज़ों को हम अपने जीवन में कैसे उतार सकते हैं, क्या लर्निंग हो सकती है। इट्स लाइक यू नो, um, अगर हमने साइन थीटा कॉस थीटा पढ़ा था स्कूल में, आज एक हाउसवाइफ को साइन थीटा कॉस थीटा का कुछ ज़रूरत नहीं है, मुझे भी ज़रूरत नहीं है, करेक्ट? सेम वे हम वो ज्ञान लें और उस तरह से उस ज्ञान को लें, उसका इंटरप्रिटेशन ऐसे समझें, एक मॉडर्न तरह से समझें, जिससे कि उस ज्ञान को हम अपने जीवन में उतार पाएं। तो शिव जो हैं वो डिस्ट्रॉयर हैं, लेकिन वो क्या डिस्ट्रॉय करने आए हैं?
हमारी ईगो, हमारा अहंकार।
हमारी ईगो, हमारी नेगेटिविटीज, हमारे पाप, हमारी सफरिंग्स, हमारे प्रारब्ध, ये डिस्ट्रॉय करने आए हैं। तो क्या प्रॉब्लम है?
सो व्हेन वी से कि हर हर महादेव, तो ये भी था कि हम हर बार जब भी कहते हैं तो वी आर रिक्वेस्टिंग महादेव कि मेरे अंदर जो भी नेगेटिव एनर्जी है उसको आप हर लो। ये भी एक पर्सपेक्टिव था मेरा।
हाँ बिल्कुल, तभी मैंने बिगिनिंग में ही बोला, काल हर, दुख हर, कष्ट हर, दरिद्र हर, हर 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 महादेव, बस हर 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 लो बस तुम सब, है ना।
हम्म। ईगो हरण।
और हमें बस उस जोन में रखो जहां सिर्फ तुम हो। तो डिस्ट्रॉयर ऐसा नहीं है कि यू नो वो मतलब प्रलय ले आए, वो कुछ नहीं कर रहे हैं।
लोग कहते हैं कि जो तीसरी आंख अगर उनकी खुल जाएगी तो प्रलय आ जाएगी। जो भी कोविड आया या जब लाइक केदारनाथ के लाइक फ्लड्स हुए थे, लोग कहते हैं कि वो भी लाइक शिव जी का एक एक तरीका था हमें याद दिलाने का कि संभल जाओ बिफोर।
संभले, पॉइंट ये है, तरीका तो था, सबने बात की थी और बहुत बात की थी सबने कोविड में कि हाँ अब हमने माँ प्रकृति का बहुत ज़्यादा शोषण कर लिया है, एक्सप्लॉइट किया है उनको, और अब ये बैलेंस वापस आ रहा है।
<laughs>
लेकिन क्या हम सुधरे? नहीं सुधरे। ये प्रॉब्लम है कि
I have changed, you know, मतलब आई वुड से कि अबाउट माई सेल्फ कि हाँ मैं तो बदला हूँ बहुत कुछ, about family, about life, balance, yes, health.
yes, we have something has shifted, something has shifted in a few souls, and that is why शायद हम uh, बात करते हैं कि जो सोल्स बदल रही हैं या जो जिन आत्माओं में ये परिवर्तन आ रहा है, जो ज्ञान, and you are very young actually. आजकल तो ये भी प्रॉब्लम है ना कि साठ सत्तर साल के जब तक नहीं हो तो स्पिरिचुअल बातें करोगे तो ऐसा लगेगा बस you are not in the normal realm as people call it, है ना, तुम नॉर्मल नहीं हो क्योंकि तुम इतने यंग हो और तुम स्पिरिचुअल बातें कर रहे हो। बट इसी को स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। और एक और मैं आपको बात बताती हूँ कि हमें जिन चीज़ों पर हम डिपेंडेंट थे ना, पैसा, वक्त, हमें लगता था वक्त हमारे कंट्रोल में है, जैसा हम चाहेंगे कर लेंगे, हमारी ये ज़रूरतें, जिन चीज़ों को जोड़ने के लिए हम बिल्कुल पागल हो रहे थे, वो ही चीज़ें हमसे ली जा रही हैं अब।
करेक्ट? और वो चीज़ें हमसे क्यों ली जा रही हैं? क्योंकि उन चीज़ों के बिना हम छटपटाएंगे। एंकर तो चाहिए ना सबको, लेकिन जब वो चीज़ें हमारे पास नहीं रहेंगी और वो हमसे ले ली जाएंगी तो हम सब एक एंकर ढूंढेंगे और वो एंकर होगा हमारा आध्यात्मिक जीवन, और इसको कहते हैं spiritual transformation.
I think it connects beautifully with what we said previously. आपने कहा था कि जो जो छोड़ना है है ना, कि अगर सपोज अपनी विल पावर को लाइक टेस्ट कर रहा हूँ कि tomorrow if I have to leave this body as well, तो भी मुझे दुख ना हो, तो जो डिटैचमेंट है वो धीरे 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 छोड़ना पड़ेगा। जो भी मैं ये इकट्ठा कर भी रहा हूँ, अगर ये छोड़ना भी पड़ जाए, धन दौलत मोह रिश्ते, तो भी वो ऐसा दुख मुझे महसूस ना हो। ये कहना चाह रहे हो आप?
हाँ, क्योंकि दुख ना हमें बांध देता है, अटैचमेंट है ना हमें किसी चीज़ से, हमें अपने शरीर से भी बहुत अटैचमेंट है।
हम्म। जवानी चली जाएगी।
इसीलिए हाँ, इसीलिए गर्भ संस्कार से अंतिम संस्कार, जितने भी हमारे संस्कार बने हैं, वो अंतिम संस्कार में भी सारा कुछ क्या है, अब शिव शमशान में मिलते हैं। मैंने बहुत बात की है इस पे कि शिव शमशान में क्यों मिलते हैं।
क्यों मिलते हैं?
क्योंकि वो शव जो है, जब हम शव, जब हम इस शरीर से पार जाते हैं तो ही हमें समझ में आता है कि शिव कौन है। जीते जी कहाँ समझ में आता है शिव कहाँ, शिव कौन है। ये जो शरीर है ना, ये बाधा है। शरीर बहुत बड़ी बाधा है। सारा मोह जो है वो शरीर के साथ का है, तो शरीर बाधा बन जाता है। तो शिव का शमशान में बैठना यानी कि आपके, आपके लिए स्वागत के लिए बैठे हैं वो। शिव शमशान में आपके स्वागत के लिए बैठे हैं। लेकिन अगर इस ज्ञान को एक पल के लिए भी हम इस शरीर के साथ अनुभव कर लें, इस शिव का हम शरीर के साथ अनुभव कर लें, जरूरी नहीं है इसको शव बनना पड़े।
वो अनुभव कैसे होगा? फॉर एग्जाम्पल, <clears throat> जब भी मैं कभी शमशान में गया हूँ तो वहाँ पे एक अलग ही माहौल होता है, तो आप उस जोन में चले जाते हो। कहीं कहीं पे शिव जी की मूर्ति लगी हुई होती है, तो you also realise कि अच्छा, he is the one who controls this place और हु ओन्स दिस प्लेस, और यहाँ पे आपको वेलकम कर रहे हैं, जैसे बोला आपने। शव बनने के बाद तो आप उनके हवाले हो, आपको तब आएगा समझ कि शिव जी कौन थे। जीते जी शिव जी का अनुभव कैसे हो सकता है?
यही, यही जानना है हमें।
कैसे हो सकता है?
दैट ये जो शरीर है और ये जो भौतिक जीवन है, ये केवल और केवल हमें अपने आध्यात्मिक उत्थान के लिए मिला है।
कि वो प्रोसेस मुश्किल ना हो। इसीलिए मैंने बोला life is illusion, death is reality, and in this life we should prepare for our death.
तो हर दिन हम प्रिपेयर कर रहे हैं अपने आप को मौत के लिए।
कैसी मौत है वैसे उसके लिए मौत वर्ड देखो, वही तो डेथ के बारे में बात करो एंड पीपल थिंक that ये तो बहुत गड़बड़ है।
साउंड स्कैरी। हम्म
People don't want to talk about death. मौत के बारे में कोई नहीं बात करना चाह रहा, डर लगता है।
हम्म लगता है डर। हम्म
और वो डर क्यों लगता है? क्योंकि हम, हाँ एग्जैक्टली,
अटैचमेंट की वजह से। सो ट्रू कि अगर मैं अभी सोचूं उसके बारे में तो immediately I think about my little one who is hardly a couple of years old. I think about my family. वो मोह ही तो है ना जो मुझे लाइक डर दे रहा है इस समय।
यस यस यस। और तभी जो है महादेव शिव को आप हमेशा एक मिनिमलिस्टिक रूप में देखते हो। शमशान की भस्म जो है वो उन्होंने अपने पूरे शरीर पे लेपी होती है। क्यों? Is a reminder, this rudraksh is a reminder. उनकी जब भस्म लगाते हैं तो वो एक रिमाइंडर है कि आप, everything is transient. Are you ready now? Are you ready now? जिस दिन ये सवाल का जवाब आ गया, yes I am ready now,
To go to the next या फिर to like surrender this body.
yes. Body कपड़ा है ना, कपड़ा है।
हाँ कपड़ा है, राइट, कपड़ा है।
तुमने एक साल पहले काले रंग का कुर्ता पहना होगा, आज तुम सफेद कुर्ते के साथ बैठे हुए हो, कौन सी बड़ी बात है?
हम्म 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 हम्म
अंदर जो हो उसको जान पाए हो क्या? या ये सिर्फ कपड़े हमें प्यारे हैं कि हाँ आज इस शरीर, आज ये शरीर मिल गया। आप एक बात बताओ मुझे, पहले लोग सौ साल जिया करते थे, आज की डेट में साठ सत्तर साल उम्र रह गई है। कलयुग में श्रीमद् भागवतम में लिखा है कि कलयुग में जो उम्र है वो रह जाएगी बीस साल, पंद्रह साल, तेरह साल। अब उस साल में आपको पढ़ना भी है, उस साल में आपको बचपन से जवान भी होना है, करियर भी बनाना है, शादी भी करनी है, बच्चे भी पैदा करने हैं और आध्यात्मिक जीवन भी जीना है। कैसे होगा पॉसिबल?
हम्म, जो पहले था कि लाइक पच्चीस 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 पच्चीस, अब तो रहा ही नहीं है।
रहा ही नहीं है ना।
अब तो साठ में पंद्रह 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 हो गया है।
Yes, that is why I feel happy when young people like you want to walk this path, because I feel अब समझ में आ रही है कि समय हमारे हाथ में नहीं है, वो काल हैं, उन्होंने डिसाइड करना है, हमें सिर्फ समझना है।
और आगे आने वाला समय अच्छा नहीं है, ये हम सबको पता है, दिख रहा है। कौन कहेगा कि आगे आने वाला समय बहुत अच्छा है? वेदर इकोनॉमिकली आप देखिए, रिसेशन की बात हो रही है, वॉर्स हो रहे हैं, कहाँ से अच्छा है आगे आने वाला समय? तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन, आध्यात्मिक उत्थान का मतलब है आप जिन चीज़ों पर आज तक बहुत डिपेंडेंट थे वो आपसे ले ली जाएंगी, और जब वो चीज़ें ले ली जाएंगी तो आपकी लाइफ में एंकर क्या होगा? आज आपके जीवन में गुरु का होना बहुत ज़रूरी है, आज आपके जीवन में ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है, और अगर ये आपके जीवन में नहीं है तो आपके पास क्या एंकर है, आप बताओ।
दो चीज़ें, एक तो आपने शमशान का जिक्र किया, तो वहाँ पे अघोरीज जो होते हैं, कहते हैं कि किसी को आसानी से मिलते नहीं हैं। एंड ऐसा भी कहते हैं कि अघोरी जो हैं, जब तक आपका भाव बिल्कुल प्योर नहीं होगा तब तक आपसे वो बात भी नहीं करेंगे। कभी ऐसा आपके साथ हुआ है कि आपका लाइक आमना सामना हुआ किसी अघोरी से बात हुई हो आपकी? वो लोग कौन हैं, वो कहाँ से आते हैं, उनकी सोच क्या है, वो ऐसे क्यों होते हैं?
देखो, अम, इसके लिए मैं आपको बोलूँगी कि परमात्मा को पाने का रास्ता और उस अल्टीमेट डिटैचमेंट को फील करने का सबका अपना अपना मार्ग है। अघोरी एक मार्ग है, एक परंपरा है, एक मार्ग है। अब आप देखिए, ये अघोरी जो हैं ये भी भक्त हैं, इनको भक्त माना जाता है।
हम्म।
इनकी सोच क्या है या इनके, इनकी, इनका ढंग क्या है, आप अगर इनको देखें तो इनको भी तो देख के डर लगता है ना,
जी।
जिस तरह से ये रहते हैं, जो ये खाते हैं, इनकी दिनचर्या, इनकी वेशभूषा क्या है इनकी। लेकिन अगर आप समझें इसको तो ये वो हैं जो इसी जीवन में उन सब चीज़ों का त्याग कर चुके हैं जो मैटर करती हैं, और ये उन चीज़ों का रस ले रहे हैं जो इनको कंप्लीटली इस जीवन से डिटैच कर दें। अगर आप एक्चुअली देखें, ये सब वो काम कर रहे हैं जो आप सोच भी नहीं सकते, जो आपको डरा सकते हैं काम।
हम्म।
तो वो क्या है? इस नॉर्मल साधारण जीवन से हट के एक टोटली डिटैच्ड लाइफ जीना और शायद शिव को हर पल अनुभव करना, ये उनका तरीका है उस परम तत्व को जानने का और उसका अनुभव करने का। लाइक I said, अलग-अलग तरीके हैं। शिव को जानना शमशान में होता है। अब आपको अगर शमशान से डर लगता है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको शिव का अनुभव नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं है। Because I feel that every place has a vibration and connects you to a more intense energy. आपने अभी क्या बोला, शिव, जब हम शमशान में जाते हैं तो वहाँ शिव जी की इतनी बड़ी मूर्ति देखते हैं, तो वहाँ पे डेफिनेटली दिया जलाने का या उनकी आरती उतारने का भाव तो आता नहीं है ना।
सरेंडर होता है कि बस
सरेंडर लो, बस तुम ही हो, जान गए। लेकिन जैसे ही बाहर निकलते हैं शमशान से, ज्यों के त्यों।
Back to Maya.
This is it. So when they or Aghoris or any, any, anyone else also, you know, but like I said that we cannot, without knowing that entire parampara, without knowing that entire sect, we cannot say कि हाँ, मतलब वो चिलम पीते हैं तो हम भी पी सकते हैं। उसके पीछे कुछ बहुत बड़े राज हैं, उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है, उनकी विचारधारा है और उनका बहुत बड़ा समर्पण भी है।
कैन आई से कि वो बहुत ज़्यादा इवॉल्व हैं। अभी भी मुझे लगता है ऐसा कि मैं बात कर सकता हूँ शिव जी के बारे में, I can talk about detachment sitting in this AC room, लेकिन वो डर मेरे अंदर अभी भी है टू, टू लीव एवरीथिंग। और एक वो शख्स है जिसने सब कुछ छोड़ दिया है, उसको फ़र्क ही नहीं पड़ता, he is fearless now, no judgement, मेरा परिवार कल क्या होगा, ही इज़ नॉट ऑल कंसर्न, उसने सब कुछ छोड़ दिया है, तो ही इज़ लाइक फियरलेस।
यस, और शायद इस जीवन में उनके लिए यही नियति रही होगी।
वो इसलिए आए थे इस जीवन में कि उनको यही लेवल अटेन करना होगा।
Exactly exactly. हर किसी की नियति डिसाइडेड है, भाग्य हमारे हाथ में है, हम अपने कर्मों से उसको डिसाइड कर, like I said, free will and God's will.
हम्म।
तो भगवान आपको भेजते तो इसीलिए हैं कि चलो वापस जाओ, इतनी सारी योनियाँ पूरी करो, चौरासी लाख योनियाँ पूरी करो, चलो वापस मृत्यु लोक में जाओ, मनुष्य जन्म लो और, अ, हरि का नाम लेना, भगवान का नाम लेना और इस विशियस साइकिल को तोड़ के आना।
हम्म।
इस बार
हम्म। That's a goal.
कुछ लोग तोड़ लेते हैं,
हम्म।
कुछ लोग बीस साल की उम्र में, अब आज पाँच पाँच साल के बच्चे, दो दो साल के बच्चे आप देखिए भागवत कथा कर रहे हैं या श्लोक सुना रहे हैं, पेरेंट्स हैरान होते हैं कि इसको ये कैसे पता है, ये कौन से सोल्स हैं और ये क्यों आए हैं वापस।
पेरेंट्स को ये पता होना चाहिए, स्पिरिचुअल पेरेंटिंग का मतलब है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास कौन सी आत्मा आई है और उस आत्मा के क्या गुण हैं, तो आप उसके लिए माली बनो। अब आपने तो ये बोला अरे नहीं ये मंत्र वंत्र छोड़ो, एक बड़े से स्कूल में पढ़ाओ बच्चे को, बढ़िया अपना सारा बाहर भेजेंगे पढ़ने वढ़ने, इसको नौकरी करेगा, बढ़िया हमारा नाम रोशन करेगा। सो जब एक आत्मा होती है वो अपने संस्कार लेकर आती है, प्रारब्ध लेकर आती है, और उसको पता है कि मुझे किस माता पिता के पास जाना है, और उस माता पिता को ज्ञान होना चाहिए कि अब मैं इस बाग का माली हूँ, ये बच्चा मेरी प्रॉपर्टी नहीं है, मैं सिर्फ माली हूँ, और अब मुझे इस पौधे को एक अच्छी भूमि पर लगाना है, इसकी देखरेख करनी है, तूफान आएगा तो डंडी लगा देनी है, धूप लगेगी तो छाँव दे देनी है, लेकिन I will nurture, मैं इसके संस्कारों को और नर्चर करूँ। तो आप उनमें मैन्योर डालो संस्कारों का, समय पर सब दो बच्चे को, सब दो, भौतिक सुख सुविधाएं भी दो, ऐसी बात नहीं है, लेकिन ये ज्ञात होना चाहिए कि हमें ये जो जन्म मिला है और कितने कम साल हैं हमारे पास, इसमें अगर आध्यात्मिक उत्थान नहीं किया तो फिर अगला जन्म लेना पड़ेगा, और फिर इतने सारे कर्मों को इंटरेस्ट के साथ, प्रिंसिपल तो है ही, इंटरेस्ट के साथ फिर वो इतनी बड़ी गठड़ी आएगी और इतना बड़ा बोझा होगा और फिर सारा चीज़ें फिर से जीनी पड़ेंगी। आज तो चलो शरीर अच्छा है, क्या पता अगले जन्म में अंधे लूले लंगड़े पैदा हो गए तो क्या करेंगे।
This make sense. आपने एग्जाम्पल दिए कि आपने उस पौधे को सब कुछ दिया, right manure, right shelter, everything, फिर भी उस बीज का, उस पौधे का अपना भाग्य है, चाहे कितना भी अच्छा माली हो, ऐसे ही उस बच्चे का भी भाग्य अपना है, चाहे पेरेंट्स कितना भी कुछ भी कर लें, बेस्ट दे दें, फिर भी जो लिखा हुआ है उसके, उसके भाग्य में वो होना ही है।
I would say कि एक सेब का बीज तो सेब का पौधा ही बनेगा, हम्म। लेकिन कैसे सेब आएंगे, सड़े हुए आएंगे या अच्छे सेब आएंगे, उसकी उपज कितनी होगी, ये माता-पिता के हाथ में होता है।
आपको लगता है कि माता-पिता के साथ-साथ मुझे लगता है कि हर माता-पिता कोशिश करता है अपने बच्चे को अच्छा जीवन देने की, फिर भी एक बच्चा बहुत अच्छा करता है, एक बच्चा नहीं कर पाता। And that is where I feel कि there is that blessing which the person carries with himself.
yes yes, Absolutely, प्रारब्ध है, नियति है, बिल्कुल है, एब्सोल्युटली। एक ही परिवार में आप देख सकते हो कि एक बच्चा, कई परिवार ऐसे देखे हैं, एक चोर एक संत, बिल्कुल है ये, लेकिन उस परिवार का भी प्रारब्ध है ये,
या
जिसको हम कुल दोष कह सकते हैं, उस परिवार का भी प्रारब्ध है।
कुल दोष कहते हैं।
तो कुछ, लेकिन उस परिवार को अगर ये बात समझ आ जाए, आध्यात्मिक रूप से कोई उनको ये बात समझा दे कि देखो ये जो बच्चा है जो चोर है, इसको रिब्यूक मत करो, ठीक है, इसको ऐसे मत नकारो, ये तुम्हारा कोई पूर्व जन्म का कर्म है जो आया है, इसको फेस करो, इसमें संस्कार डालो, है ना। वही है ना, आप एक डब्बे में काला पेंट ले लो, उसमें सफ़ेद डालते रहो, डालते रहो, डालते रहो, डालते रहो, पहले थोड़ा पेशेंस चाहिए, उसके बाद एक time आएगा जब वो साफ हो जाएगा।
सो ट्रू, सो ट्रू। मेरे कुछ और सवाल भी हैं, बहुत सारे, कुछ नहीं बहुत सारे हैं। एक है अराउंड अर्धनारीश्वर, एग्जैक्टली क्या है? क्या हम इतने मैच्योर हैं to understand the union of Shiv and Shakti? Explain it in the most simple words, क्या है?
एनर्जी, शक्ति, प्राण शक्ति हमारी। अगर मैं, लाइक I said, समझ आने का सबसे अच्छा तरीका है अगर मैं आपको इस शरीर के माध्यम से समझाती हूँ। हमारे अंदर एक प्राण शक्ति है जो हमारे हर एक ऑर्गन को संचालित करती है। See, I also come from a medical background and hardcore science background, तो सालों पहले ये भी सोचती थी कि अनाटमी एक सब्जेक्ट होता है और एक सब्जेक्ट होता है फिजियोलॉजी। अनाटमी है कि organs of the body, physiology है कि हाउ दे वर्क। तो मैं ये सोचती थी कि ठीक है हार्ट है, अब एक एनर्जी है ना जो हार्ट को पंप करा रही है, अभी हम बैठे हैं लेकिन ये विश्वास है ना कि हमारा पूरी बॉडी के सारे ऑर्गन्स अपने आप काम कर रहे हैं, हमें कुछ कहना नहीं पड़ रहा उसको। ये है हमारी प्राण शक्ति, ये है शक्ति जो अदृश्य रूप में हमारी हर एक चीज का संचालन कर रही है। In science we say there is a manifested and the unmanifested, right? It's like a bulb. The bulb, जब बल्ब जलता है तो आप जले हुए बल्ब को देखते हो, लेकिन वो करंट जो ट्रैवल करता है तार में वो दिखाई नहीं देता। पर यह भी सत्य है कि फिलामेंट की ज़रूरत है, उस बल्ब की ज़रूरत है for that energy to manifest itself, right? जब हम श्वास ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ये हर क्षण हो रहा है, यू बिलीव मी, हर क्षण हो रहा है। तो will you also believe me कि हर क्षण हम शिव और शव बन रहे हैं?
सांस छोड़ी, शव बन गए। सांस अंदर ली, शिव शव शिव शव शिव शव। When I breathe in, you are in me. When I breathe out, I am in you. ये तो आभास है हमें। अब देखिए, सांस नॉर्मल ले लेते हैं हम, कोई बड़ी बात नहीं है सांस लेना, लेकिन अब देखो ना, सांस की परिभाषा बदल के देखो, उसकी इंटेंसिटी बदल के देखो। ये श्वास जो हमारे अंदर जा रहा है वो है प्राण शक्ति, जो एक एक सेल को संचालित कर रही है, ऊर्जा दे रही है उसमें। जिस दिन इस शक्ति ने डिसाइड किया कि अब ये वापस नहीं आएगी अंदर, वो हमारी आखिरी श्वास होगी, छोड़ देंगे बस हम, वो वापस नहीं आएगी। उस दिन हम शव बन जाएंगे। Means when Shakti decides that she will not come back, that day we will become Shav. When we look at Ardhanarishwar, we look at Shiv and Shakti together for spiritual evolution and balance. तो सबसे पहले हमें इस शिव और शक्ति को अपने अंदर देखना है। हमारा जो राइट साइड, योग भी कहता है ईड़ा पिंगला, और जब ये बैलेंस्ड होते हैं तो बीच की सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट हो जाती है, जिसको हम कुंडलिनी भी कहते हैं। ब्रेन का दो हेमिस्फीयर्स हैं, right hemisphere and left hemisphere. For us to be healthy, left और राइट का बैलेंस ज़रूरी है। ऐसे ही हमारा एक साइड, राइट साइड शिव मानते हैं और left side Shakti. Masculine and feminine, ये दो एस्पेक्ट्स हैं। जेंडर डाइवर्सिटी का मतलब ये नहीं है कि जेंडर इक्वालिटी के लिए हम लड़ रहे हैं कि आदमी बड़ा या औरत बड़ी। शिव और शक्ति का ज्ञान सबको सम कर देता है, because it's an aspect. You are born as a male, but you also have Shiv and Shakti. Your right side is Shiv and left is Shakti. I am born as a female, लेकिन मेरे पास भी राइट साइड है और लेफ्ट साइड है, मैस्कुलिन भी है, फेमिनिन भी है। जब मैं कोई बहुत मजबूत चीज़ उठाती हूँ, जब मैं सिलेंडर उठाती हूँ गैस का, तो मैं अपने मैस्कुलिन शक्ति का इस्तेमाल कर रही हूँ। जब मैं घर को सजाती हूँ तो मैं फेमिनिटी का इस्तेमाल कर रही हूँ।
Right?
Do you feel that there's like dominant side to a person? कि कई बार मैंने ऑब्जर्व किया कि, कि किसी शख्स के अंदर, suppose being a male by gender, I may have a dominant feminine energy.
Yes, that's true.
वो कैसे होता है?
इसीलिए होता है। बट आइडियल होता है बैलेंस, कि तभी प्रोसेसेस बने हैं, तभी योग बना है, तभी इतना बात की है महर्षि पतंजलि ने, इतने सूत्र बने हैं कि आइडियल सिचुएशन होती है शिव और शक्ति का बैलेंस।
हम्म। Process like
जब ब्रह्मांड में भी शिव और शक्ति का बैलेंस नहीं होता तब क्या होता है? तब प्रलय आती है ना। तो जब माँ बहुत ज़्यादा, आप देखिए काली, जब इतना उनका उग्र रूप हो जाता है कि ऐसा लगता है अब बस सृष्टि खत्म होने वाली है, तो स्वयं महादेव को आना पड़ता है ना उन्हें रोकने के लिए। बैलेंस। तो ये प्रकृति और पुरुष का बैलेंस है, घर में माता और पिता का बैलेंस है, आपके अंदर का बैलेंस है। तो जब हम इस बैलेंस को समझते हैं स्पिरिचुअली, तो हमें ये समझ में आता है कोई लड़ाई झगड़े की बात नहीं है। No one is bigger और superior than the other, each one is doing their own role and we have to strike the balance. So Ardhanarishvara आज के संदर्भ में सबसे पहले तो खुद के लिए, कि आप अपने शिव और शक्ति को, अपनी प्रकृति को देखो। आज पिता भी तो ध्यान रखते हैं ना बच्चों का, पिता भी तो खाना बनाते हैं, कौन सी बड़ी बात है। तो जब हमारे अंदर ही तो है ये दोनों चीजें। आज chefs, the best chefs are males. How is that possible if, if cooking is only for the female? Because it's not about male female, it's about masculine and feminine, the two qualities which are there in every human. तो आज के संदर्भ में हमें शिव और शक्ति को, इस अर्धनारीश्वर के रूप को सबसे पहले अपने लिए और फिर अपने घर के लिए, जिससे कि घर में शांति रहे, सुख रहे। अगर एक पत्नी काम कर रही है तो पति भी घर में हाथ बटा सकता है, और अगर पति कमा के ला रहा है तो पत्नी जो है वो घर संभाल सकती है। और ये बैलेंस होना चाहिए घर में, तभी हम हेल्दी होंगे। Because health is also physical, mental, emotional, spiritual, behavioural, social, everything. तभी तो हम अपने आप को होलिस्टिक मानते हैं ना। सेम वे हमारे घर में सुख शांति तभी होगी जब हमारे घर में बैलेंस होगा। अगर पिता जो है बोलेंगे मैं सुपीरियर हूँ, या माँ ने बोला मैं सुपीरियर हूँ, तो हमेशा कलेश होगा।
राइट? और इसीलिए मैं बोलती हूँ कि जहाँ कलेश है वहाँ कैलाश हो ही नहीं सकता।
अब आपने जब कैलाश का जिक्र कर ही दिया है, मेरा मन नहीं था इस बारे में बात करने का, <laughs> but I would talk about it because आज आप मेरे सामने हो। बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी लाइक थ्योरीज हैं अराउंड लाइक Kailash Parvat. लोग कहते हैं कि वहाँ जाता है इंसान तो एक अलग ही अनुभव महसूस होता है, ओम की आवाज़ हर दिशा से आती है, अम, उसको आप अटेम्प्ट नहीं कर सकते अनलाइक अदर पीक्स। क्या ये वाकई में सत्य है या फिर सिर्फ कहानियाँ बनाई गई हैं?
तुम्हें क्या लगता है?
मुझे लगता है कि कुछ तो सत्य होगा, ऐसा लगता है मुझे। बाकी you are an authority, so you would know it better.
I am, I am his sadhak, so I know that जो वो मुझे दिखा रहे हैं या जो अनुभव मैं करती हूँ, it is, uh, something which is profound, important to know.
मतलब
देखो, uh, कैलाश मेरे लिए एक स्थिति है,
स्थिति है, मतलब
मतलब कि कैलाश एक फिजिकल प्लेस नहीं है मेरे लिए। माउंट कैलाश है, right, and I also wish to go there. मतलब हर शिव साधक का तो मन करेगा कि वहीं जाके प्राण छोड़ दें, करेक्ट। लेकिन मेरे लिए सबसे पहले कैलाश एक स्थिति है और मुझे ऐसा लगता है जब तक मैं वो स्थिति नहीं लाऊँगी पूरी तरह, तब तक वो एक्सेसिबल भी नहीं हो पाएगा मुझे। आज बेशक हम एक बहुत टेक्नोलॉजिकली साउंड युग में हैं, हेलीकॉप्टर से दर्शन कर लो, ये कर लो, वो कर लो, बट वो कैलाश को एक्सपीरियंस करना वो नहीं है। कैलाश की स्थिति का मा-, मतलब होता है जहाँ बिल्कुल भी कलेश ना हो। कैलाश कैसा होगा, वहाँ की फ्रेग्रेंस कैसी होगी, वहाँ का माहौल कैसा होगा। प्राकृतिक रूप से जो दुश्मन हैं वो कैलाश पर प्यार से रहते हैं। वहाँ मूषक भी हैं, वहाँ शिव के गण भी हैं, वहाँ नंदी जी भी हैं, वहाँ मोर भी हैं। जो प्राकृतिक रूप से दुश्मन है वो कैलाश पर प्रेम से रहते हैं। और उनका हेड कौन है? स्वयं महादेव। यानी आप देखिए उनकी अथॉरिटी, आप देखिए वो क्या पिता रहे होंगे, क्या होंगे वो, कि उनके होते हुए कैलाश पर कोई कलेश नहीं कर सकता। तो मेरे लिए कैलाश एक स्थिति है और जब तक हम वो स्थिति अपने अंदर लाते नहीं हैं, उस स्थिति का अनुभव नहीं करते, तब तक वो कैलाश क्या है वो समझ में भी नहीं आ सकता। तो फिर आप जितनी भी बातें कर लो, एलियंस हैं, अम, एज बढ़ जाती है, घट जाती है, नाखून जल्दी बढ़ जाते हैं, लोग पागल हो जाते हैं, कुछ भी बात कर लो ना, मेरे लिए मैं वो समझ भी नहीं पाती। Like you know, you have a perception of something, no?
आपको समझने के लिए भी तो एक लेवल चाहिए ना। तो मैं तो वो समझ भी नहीं पा सकती अगर मेरे मन के अंदर कलेश होगा। तो सबसे पहले तो कैलाश को अनुभव करने के लिए कैलाश की स्थिति लेकर आइए,
मनोस्थिति।
मनोस्थिति एकदम शांत, काम, कंपोज्ड। कितना सुंदर होगा कैलाश, कितने वहाँ फूल होंगे, नेचुरल है, वहाँ पर बर्फ़ पड़ती है, वहाँ पर एक्सट्रीम टेम्परेचर्स होते होंगे। कभी-कभी साधना में भी ऐसा लगता है एकदम से आपका शरीर ठंडा हो गया तो लगता है आप कैलाश पर थे अभी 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 उन्होंने आपको एक ऐसी हवा का झोंका दिया कि देखो ऐसा है कैलाश, इतनी ठंड लगती है कैलाश पे, झेल पाओगी क्या? समझ में आता है कि आप कैलाश की स्थिति का अनुभव कर पा रहे हो।
आज के time पे अनुभव करने के लिए लोग पहुंचते हैं केदारनाथ, अपने हाथ में फ़ोन लेके कि see guys behind me you can see Kedarnath.
हम्म I know, yeah
<laughs> तो एक पार्ट अच्छा है कि चलो इसी बहाने लोग पहुंच पा रहे हैं केदार बाबा के पास, बट क्या वो भावना, वो भाव लाइक सही है?
I don't know, because मुझे लगता है कि ये इतनी पावरफुल प्लेसेस हैं और ये स्थान ऐसे हैं जहाँ स्वयं आपका फ़ोन, मतलब आप खींचते हो बिकॉज आपके पास अच्छा है, मेमोरी कैप्चर कर रहे हो, आर्काइव्स में जाएगा ये कि आप कभी गए थे, जन्मों जन्म में शायद ये मौका मिला आपको, लेकिन आप वो एक्सपीरियंस कैसे करोगे? जब मैं केदार गई थी तो मैं तो मतलब I was mesmerised, I was I I could not stop my tears. पता नहीं ऐसा लग रहा था कि जैसे अश्रुओं की धारा ऐसी बह रही है कि कोई नदी ना बन जाए, इतना रोना, क्योंकि जहां भी नजर डालो वहां ऐसा लगता था कि महादेव की जटाएं हैं। वो जो बर्फ होती है और जो इतने आसपास पहाड़ हैं, ऐसा लगता है महादेव की जटाएं हैं और आप इनकी जटाओं के बीच में खड़े हुए हो, और वो अनुभव बस कैप्चर हो जाना चाहिए। ऐसा लगता है बस वो आत्मा में ना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाए, this is the moment, eureka moment, ये मोमेंट है। अब अगर आप रील्स बना रहे हो और आप ये सब कर रहे हो तो अनुभव नहीं हो सकता है। हाँ, आप भाग्यशाली थे, आप वहां तक गए, बाबा ने आपको बुलाया, लेकिन आप भूल गए कि किस लिए बुलाया। वो घंटों लाइन में खड़े होना, वो बार बार बाबा के दर्शन करना, वो इंतज़ार। I am strictly against VIP culture because I feel that वो जो इंतज़ार में मज़ा होता है ना, when you you are waiting to meet him just for two seconds, सिर्फ दो सेकंड के लिए आप मिलोगे, है ना। लेकिन वो जो इंतज़ार में मज़ा है, वो जो कसक है, वो जो एक भाव होता है जब आप अपने प्रेमी से मिलने जा रहे होते हो and you feel so nice and you feel so special and क्या बोलोगे दो सेकंड में उनको देखोगे या कुछ बोलोगे, ये जो भाव होता है यही तो है मज़ा, यही तो है भक्ति। व्हेन यू गो, किसी भी तीर्थ पर जब आप जाते हो, आप भले ही किसी ग्रुप के साथ जाओ, लेकिन ये याद रखो, ये स्मरण रहे कि ये आपकी अपनी जर्नी है। कैप्चर दोज मोमेंट्स, उनको अपनी आत्मा में उतार लो, क्योंकि ये फिर से नहीं होने वाला है। And this is what is called evolution किसी तरह की, कि हाँ आज मैं केदारनाथ होकर आई हूँ तो वापस आके मैं कैसी हूँ, मैं क्या लेकर आई हूँ वहाँ से, मैं किसका स्पर्श किया है। अब आज, आज मैंने केदार बाबा का स्पर्श कर लिया, आज मैंने महाकाल बाबा का स्पर्श कर लिया, आज के बाद ये हाथ कहीं कुछ गलत स्पर्श नहीं करेंगे। उन्होंने मुझे स्पर्श करने दिया, कितना बड़ा भाग्य है ये। See, it's about how you think. एक भक्त जैसे सोचता है ना, शायद साधारण इंसान वैसे सोच नहीं पाता। ज्ञानी बोलेगा कौन सी बड़ी बात है, वहां के पुरोहित अरे हम तो रोज ही स्पर्श करते हैं, मेरी और उनके बीच की बात है ना, तुम क्यों आ रहे हो बीच में। This is between me and him, right? So when you have this and when you live with this, this one moment is enough, is enough. This is such a fuel for your entire life. And आपको दिशा दे देते हैं, आपको दिशा दिखा देते हैं ये। तो वो, वो अपने, अगर आप बातें कर रहे हो, मैंने तो सॉरी divas, मैंने तो ये भी देखा है और बहुत दुख होता है मुझे ये देखकर, लोग तीर्थ स्थानों से वापस आते time, और ये मुझे वहीं पर बताया केदार में, ऋषिकेश तक में, कि जो ऐसे तीर्थ स्थान होते हैं उनके आस पास वाली जो जगहें होती हैं वहां पर लोग मांस मदिरा भी लेते हैं।
अनफॉर्चुनेटली है कुछ लोग जिन्हें नहीं आता है समझ, उनके लिए वो एक वेकेशन है।
एग्जैक्टली।
<laughs>
ठीक है, उनकी अपनी यात्रा है, लेकिन दुख बहुत होता है क्योंकि ये मुझे, जिसको ये ज्ञात हो गया ना कि ये जन्म बड़ी मुश्किल से मिला है,
हम्म, हम्म।
बहुत बहुत कठिनाई से हम वापस, and we are so blessed as humans because ऐसा मानते हैं कि ह्यूमन लाइफ में ही आप कॉन्शियसनेस को इवॉल्व कर सकते हो, हम ब्लेस्ड हैं। तो कभी-कभी लगता है क्यों अपना जीवन इतना व्यर्थ, इतना वेस्ट क्यों करना अपना जीवन, वाई नॉट जस्ट एक्सपीरियंस जिस चीज़ के लिए हम आए हैं। और अपने जीवन, ऐसा नहीं है जब लोग होकर आते हैं तो आपका जीवन बदलता है, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि जो इस भाव के साथ जाते हैं, आगे आ, वापस आने के बाद उनका जीवन बदल जाता है, कहाँ से कहाँ उनका जीवन पहुँच जाता है। And but then you have to feel it.
तो जो तरीके हैं पूजा करने के वो सबके अलग-अलग होते हैं। हम ऑब्जर्व करते हैं कि जो शिवलिंग है उसकी पूजा की जाती है। तो पहला सवाल कि हम शिवलिंग की पूजा क्यों करते हैं? नॉर्मली तो हम लोग कहते हैं ना कि शिव जी की जो मूर्ति है उसके आगे हमें हाथ जोड़ने चाहिए, बट हम शिवलिंग की पूजा करते हैं। दूसरा, जैसे हम पूजा करते हैं जिसमें हम शिवलिंग पे दूध चढ़ाते हैं, फ्रूट्स, चीज़ें सब कुछ ले करते हैं, तो लोग कहते हैं कि आप तो वेस्ट कर रहे हो, कि इससे अच्छा जो जो गरीब आदमी है उसको दे दो कुछ, इंस्टेड ऑफ कि आप उसमें डाल रहे हो वो नाली में जा रहा है। बहुत सारे इस पे थॉट्स हैं, तो मुझे बताइए आप क्या क्या होता है ये?
देखो, अम, मूर्ति जो है वो इम्पोर्टेंट अब इसीलिए हो गई हैं क्योंकि हम रिलेट नहीं कर पाते। पुराने जो युग थे उसमें यज्ञशालाएं होती थीं, अम, गुरुकुल होते थे, आश्रम होते थे, और वहाँ पर इतना मूर्ति की पूजा का इतना वो नहीं था, बिकॉज आत्माएं शायद थोड़ी सी इवॉल्व्ड ऑलरेडी थीं। कलयुग तक आते आते बहुत डिस्चार्ज हो गए हैं सब लोग ना, वाइसेस बहुत बढ़ गए हैं, पाप बढ़ गए हैं, तो हमारे लिए रिलेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए जब हमें कोई प्रतिमा दिखाई देती है जो बहुत सुंदर है, है ना, कमल नयन हैं उनके, उनके पांच छह हाथ हैं, पांच छह सर हैं, मतलब हम देखकर ऐसा महसूस करते हैं कि ये हमसे बहुत पावरफुल हैं, राइट? तो थोड़ा सा लगता है हाँ ये भगवान हैं, देवता हैं या देवियां हैं, है ना। पहले शायद अगर आज आप भी थोड़ा सा अगर भक्ति के उस लेवल पर हो तो आज आपको शायद हर पेड़ में भी उनका आकार दिखेगा, हर जानवर में भी। आज जानवरों को क्यों एसोसिएट किया गया है देवी देवताओं के साथ? क्योंकि कहीं हम इनकी पूजा भूल ना जाएं। पेड़ों को क्यों हम पूजते हैं, पीपल के पेड़ को क्यों पूजते हैं, बड़ के वृक्ष को क्यों पूजते हैं, कि कहीं ये हम भूल ना जाएं।
हम्म।
क्योंकि पहले तो ऋग्वेद कहता है टेरेस्ट्रियल गॉड्स ही थे, उनकी पूजा हुआ करती थी। तो वन इज दैट जब मूर्तियां आईं तो हमने रिलेट करना शुरू किया। They had a human form and they were more powerful than us, they were more beautiful than us, right? One is that. The other is that Shivling जो है, महादेव की पिक्चर्स भी आती हैं, महादेव की मूर्तियां भी होती हैं, लेकिन ज्योति स्वरूप, जहाँ जहाँ आप बारह ज्योतिर्लिंग की अगर बात करो तो लिंग स्वरूप में और जो लिंग और जो योनि है वो that itself means the union of Shiv and Shakti.
हम्म।
राइट? अब वो लिंग स्वरूप, अगर आपने कभी लिंग देखा है, अगर मैं आपको साइंटिफिक एस्पेक्ट से भी बता दूं कि लोग लिंग को गलत तरह से और यू नो अपनी सोच के हिसाब से इंटरप्रेट करते हैं। Actually the ling is elliptical in shape, pind, and see the shape of the galaxies and the universe, it is elliptical in shape. If you see ever, the universe is shown as elliptical in shape, and that is exactly the shape of the Shivling. So which means that स्वयंभू क्यों बोलते हैं? स्वयं प्रकट हुए हैं वो। शिव को स्वयंभू बोला जाता है, स्वयं प्रकट हुए हैं वो। ये किसी ने बनाए नहीं हैं, ये स्वयं प्रकट हुए हैं। तो स्वयं जो चीज प्रकट हुई है उसके अंदर वो ऐसे एनर्जी पॉइंट्स हैं, उनमें इतनी ऊर्जा है कि उनको स्पर्श तो दूर की बात है, उनके आसपास बैठने से ही आप कितने ऊपर उठ सकते हो आपको इस बात का अंदाजा भी नहीं है। So they are energy points, and that is why if you see shivlings are not just in India, जगह जगह पे मिल रहे हैं, जगह जगह पे जहाँ इस एक्सकवेशंस हो रही हैं वहाँ आपको शिवलिंग जैसे आकार के कुछ स्ट्रक्चर्स मिल रहे हैं। किसने बनाए, कब बनाए? कोई सोचने गया था क्या कि अच्छा अब मैं यहाँ यहाँ जाऊंगा और हर जगह एक शिवलिंग जैसी कोई चीज़ बना के आऊँगा? नो, स्वयंभू, स्वयं प्रकट हुए हैं। एनर्जी सेंटर्स हैं ये। जहाँ शिवलिंग होता है वहाँ के आसपास की एनर्जी इतनी हाई होती है कि आप संभाल भी नहीं सकते उसको। तो जब हम शिव पे जल चढ़ाते हैं ना, तो हम जल के रूप में अपने आप को अर्पित कर रहे हैं। We are giving reverence to that. आपके पास, आप तो ये बोल रहे हो कि, अम, दूध दही लोग जो आजकल बोलते हैं, हाँ करेक्ट,
लोग कहते हैं ऐसा कि नहीं करना चाहिए क्योंकि बिना बात, ऐसा लोगों का मानना है।
तो इसको कुतर्क का इश्यू मत बनाओ।
हम्म, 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 आपका भाव है, सही बात है।
जो चढ़ा रहा है उसको चढ़ाने दो, अगर आपको नहीं चढ़ाना आप मत चढ़ाओ, आपका भाव है, आपको पानी भी मत चढ़ाना, आप ना चढ़ाओ, आप अपने मन को चढ़ा दो।
हम्म,
अभी मुझे यही लगता है कि एक time पे आके आप जब भक्ति की पराकाष्ठा आ जाती है तो आपको लगता है कि अब क्या ही चढ़ाऊं इनको मैं, वो इतना संबंध भी इतना पावरफुल आपका हो गया है तो लगता है क्या चढ़ाऊं, क्या मतलब तुम्हें तो किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है, मतलब अब एक ही चीज़ है, मेरा मन।
सही बात है। मान-
क्योंकि मेरा मन मेरे वश में है ना। अब फूल तो पता नहीं कहाँ से आया, किस किस हाथों से आया, भंवरे का झूठा है, है ना, तुम्हें क्यों चढ़ाऊं मैं, छोड़ो, तुम मेरा मन लो। मैं अपने मन को रोज़ तुम्हारे लिए साफ करती हूँ, मेरा मन ले लो, मत चढ़ाओ कुछ भी, लेकिन कुतर्क का इश्यू मत बनाओ। सिर्फ जब हम किसी को गलत साबित करने के लिए कुछ बोलते हैं ना, वहाँ पर स्पिरिचुअल इंटेंशन खराब हो जाती है। मतलब आपका भाव क्या है? अगर आपका भाव है कि आपको भगवान को पाना है, दूसरा रस-, इंसान जिस भी रास्ते से जाकर पा रहा है उसका रास्ता है, कोई बात नहीं, उसको दूध चढ़ाकर अच्छा लग रहा है, उसको शहद चढ़ाकर अच्छा लग रहा है, उसको पंचामृत चढ़ाकर अच्छा लग रहा है, कोई बात नहीं।
उसका रास्ता है। हम्म हम्म हम्म।
एज लॉन्ग एज वो महादेव को पाले, एज लॉन्ग एज वो समझ जाए कि उसका जीवन बदलना चाहिए। आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत है बदलाव की, सबसे ज़्यादा ज़रूरत बदलाव की है। और वो किसी भी माध्यम से आ जाए बदलाव, वो वैष्णो देवी जाके आ जाए, वो केदारनाथ जाके आ जाए, महाकाल जाके आ जाए, या आप नहीं जा सकते, आप सक्षम नहीं हो, आपके पास नहीं है पैसे, पैरों में चोट लगी है, अस्पताल में हो, इसका मतलब आईसीयू में रहने वाले तो कभी दर्शन ही नहीं कर सकते। बेड रिडन लोग होते हैं ना, कई कई साल बेड पे रहते हैं, तो क्या उनको भगवान नहीं मिलेंगे? उनके लिए तो स्वयं आते हैं, उनके लिए तो बोलते हैं कि चलो तुम नहीं आ सकते ना, मैं आता हूँ तुम्हारे पास।
And what is Adi Yogi? क्यों कहते हैं आदि योगी?
Adi Yogi, this is the first yogi, and, uh, I think what you're holding in your hand is the, the miniature of Sadhguru's Adi Yogi. And, uh, Adi Yogi is the first one, the first ever one, जिन्होंने सप्तऋषियों को ज्ञान दिया। And, uh, and that's the same thing that we say, that Param Tattva, that he was the first one. Everything started from him only. So, आप अगर वो देखें, um, निर्वाण षटकम देखें या नासदीय सूक्तम देखें, आ, तो आप उसमें है ना, आ, न सौख्यम न दुखम न पुण्यम न पापम न मंत्रो न तीर्थ, है ना, ना मैं कान हूँ, ना मैं आँख हूँ, ना मैं अंतरिक्ष हूँ, ना मैं आकाश हूँ, ना मैं पुण्य हूँ, ना मैं पाप हूँ, ना मैं मृत्यु हूँ, ना मैं जन्म हूँ, तो मैं हूँ कौन? Then what am I?
सो शिवोहम शिवोहम, यानी मैं शिव हूँ, मैं वो परम तत्व हूँ, मैं वो शिव हूँ, मैं वो तत्व हूँ जहाँ से सब कुछ आया, जन्म आया, मृत्यु आया, कान आया, आँख आया, अंतरिक्ष आया, फूल आए, पौधे आए। That is Adiyogi, that is Shiva, the source. अना अनादि ना अंत हम बोलते हैं ना। एंड सेम थिंग, आप कोई भी शिव सूत्र उठा लो ना, वेद उपनिषद, बहुत सारे रेफरेंसेस हैं हमें कि जब कुछ भी नहीं था, बिग बैंग थ्योरी की हम बात करते हैं तो वो नासदीय सूक्त है ना वेदों का, वो बोलते हैं ना, भारत एक खोज का टाइटल सॉन्ग याद कर लो जो दूरदर्शन पे आता था, है ना, कि कुछ नहीं था इस सृष्टि से पहले, कुछ नहीं था, अंधकार। So he is darkness, he is taught us that darkness is real, है ना, अंधेरे में रहना सीखो, डार्कनेस में रहना सीखो। ये नम्ब कर देते हैं, मालूम है तुम्हें, ही मेक्स यू नम्ब। ये इतना पेन देते हैं, इनकी भक्ति आसान नहीं है। अगर मतलब ऐसा लगे कि हाँ हाँ मतलब शिव भक्त हो गए तो थोड़ा सा इनसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले थोड़ा सोचना पड़ता है। इनकी भक्ति इतनी आसान नहीं है, ये इतना पेन देते हैं, इतना पेन देते हैं। इसीलिए आप देखिए जो भी शिव के बारे में बहुत इंटेंसिटी से बात करते हैं, उनके जीवन में जाके देखिए बहुत पेनफुल रहा है उनका जीवन। My life is super good now, but like I said that because, uh, he was there, he gave so much pain that I became numb. बिल्कुल नम्ब हो जाते हैं हम, वो स्टेट को फील करवाते हैं और फिर उसके बाद हम बोलते हैं इतना पेन क्यों दे रहे हो, हम तो तुम्हारे भक्त हैं, इतना पेन क्यों दे रहे हो, हम तो भक्त हैं, ऐसी कौन सी गलती हो गई तुम्हारी भक्ति करके। उसके बाद समझ में आता है, जब ये नम्ब कर देते हैं ना, उसके बाद समझ में आता है he was taking away all your suffering, he was giving you pain to take away the suffering. देखो एक सुई लगती है, जब इंजेक्शन लगता है पेन होता है ना, पर वो पेन जरूरी है ना। सेम
आप बीमारी में पड़े रहोगे, आप सफ़र करते रहोगे तो अच्छा है कि
एग्जैक्टली, ये सब हर लेते हैं, पता नहीं कितने जन्मों का। कभी-कभी बहुत इमोशनल हो जाती हूँ, कभी-कभी बहुत इमोशनल हो जाती हूँ कि इतना प्रेम, वो फील होता है कि ऐसा कौन सी भक्ति कर ली मैंने, ऐसा तुमने एकदम क्या देख लिया कि इतने जन्मों के शा-, अब फील होता है कि जन्मों जन्मों के प्रारब्ध इन्होंने हर लिए हैं, जीवन क्या हो सकता था, लेकिन pain, he, he made sure I go through the pain.
Yes, and he made sure that I pass the exam also with flying colours. That is the beauty of Shiv. But सब हर लेते हैं ये, योर लाइफ जस्ट चेंजेस। मतलब मेरा आज अगर आप जीवन मुझे बोलो ना तो गृहस्थ में हूँ, सब है, लेकिन इनसे आई थिंक हर श्वास, हर श्वास में महादेव हैं। I don't even know how to explain it any more, but I can just say that हर श्वास में मेरे महादेव हैं। Because I know, I know कि जीवन क्या हो सकता था। I know, मैं देखती हूँ आसपास, लेकिन मुझे ये भी स्मरण है कि थोड़ा सा सरेंडर किया मैंने इनको और ये इतना खुश हो गए, इतना खुश हो जाते हैं ये, तभी इतने भोले बोलते हैं लोग इनको। Then you become very possessive about him, then you don't want to hurt him because you know that he is so Bhola, you know, वो इतने इनोसेंट हैं, इतनी जल्दी खुश हो जाते हैं वो। देन यू वर्क मोर, फिर आप और साधना करते हो, आपको बस फिर इन यही चाहिए आपको, फिर आप और साधना करते हो और साधना करते हो, इनके और करीब आते हो और करीब आते हो, फिर आपका एक संबंध बन जाता है इनसे।
आप जब उस फेज़ में थे, ऐसा आपको क्यों लगा कि मुझे शिव जी की शरण में ही जाना चाहिए? यू हैड मेनी ऑप्शंस, होता है हर किसी के पास, और उस समय ये ल-, हो रहा है कि हाँ अब मुझे अगर सरेंडर करना है तो शिव जी के आगे ही सरेंडर करना है। What was that moment?
मुझे लगता है मुझमें ना इनके गुण कुछ पहले से ही थे, और लोग ये कहते हैं कि जब आप जिसकी उपासना करते हो आप उसकी तरह दिखते हो, उसकी तरह बन जाते हो, उसकी तरह बात करते हो, बिकॉज संगति उन्हीं की है ना, तो जैसी संगति वैसी गति। तो मेरे में चंचलता नहीं थी, बट हालांकि मैं मतलब कृष्ण, कृष्ण मेरे लिए, मुझे प्रेम का मतलब एक्चुअली कृष्ण ने ही सिखाया, तभी मैं इनसे ज़्यादा प्रेम कर पाई। तो जब मैं गीत गोविंदम पढ़ती थी या मैं कृष्ण और राधा का प्रसंग कोई सुनती थी या देखती थी, तो सुन मैं वो रही होती थी, लेकिन प्रेम मैं फिर इनसे कर रही होती थी।
राइट? तो ये, ये सब चला और ये बहुत मंथन होता है Divas, it can not be put in, like it's just not very easy to put into words also in, in a, in a, in a podcast. ये एक मंथन होता है जो बहुत चलता है दिन रात सुबह शाम, because life is thrashing you left right and centre. You know, you are being judged by people. आपको कभी जज किया जा रहा है कि यू नो आपने पढ़ाई छोड़ दी, आप इतना अच्छा कर रहे थे, गोल्ड मेडलिस्ट थे, तो जीवन में कोई प्रॉब्लम होगी, कुछ दिक्कत होगी, या अच्छा मतलब, and then in your younger days also how people look at you, you know, it's not a very good feeling. But I feel that इनका जो साथ रहा ना, मैं एक ही चीज़ हमेशा इनसे बोलती थी, साथ रहना। कभी कुछ नहीं मांगा मैंने इनसे, कभी भी कुछ नहीं मांगा आज तक। I always use to say साथ रहना बस। I don't know मैं क्या बोलूँगी, I don't know मैं क्या रिएक्ट करूँगी, सिचुएशंस आई, ऐसा नहीं था, life was never a cake walk. आज I am just so blessed that, uh, people follow, मैं कोच करती हूँ, मैं ज्ञान दे पा रही हूँ, वो, वो भी सक्षम इन्होंने ही बनाया है मुझे। मुझे क्या सक्षम, क्या औकात क्या है हमारी, सब तो इन्हीं का दिया हुआ है। लेकिन ना उस साथ रहने से ही बहुत ज़्यादा हिम्मत आ गई। And I faced everything being a woman, you know, and of course I think the family is a blessing, because जब, जब आप एक जोन में होते हो तो आपकी फैमिली अपने आप ही उसी जोन में आ जाती है। तो इनका साथ मांगा मैंने हमेशा, एक ही चीज़ बोलती थी, तुम साथ रहना। ये नहीं बोला तुम ऐसे करो, तुम वैसे करो, मेरा ये काम करवा दो, नथिंग, साथ रहना, बस साथ रहना, मेरे साथ रहना, यही बोलती हूँ आज तक भी यही बोलती हूँ। घर से निकलती हूँ तो बोलती हूँ सुनो साथ चलो ज़रा तुम। कभी कभी बोलते हैं अब कि अरे अब कहाँ तुम्हें ज़रूरत है मेरी, मैं बोलूँ नहीं नहीं अभी हमेशा ज़रूरत रही, चलो चलो। So now the relationship that we share is, I can't explain it in words, I can't explain it in words.
आपका साथ बना रहे और आपके साथ के ज़रिए लोगों को ज्ञान मिले। I mean, such conversations need to be there. People need to hear this and feel that energy. Thank you for doing this. It was a privilege having you over here and knowing you as a person and your experiences. I feel कि मुझे इस प्रॉक्सिमिटी में होने का जो अनुभव मिला, it was nice, deep, makes me think. मेरे कुछ सवाल थे when I, when you said ना कि आप इतनी कम उम्र में इस तरफ खींचे जा रहे हो, I feel he has a great plan for me कि मुझे आप जैसे लोगों का एक साथ मिलता है and I get to know so many things at this age. So thank you for being in this life.
एक बात बोलूँ, अ, divas में, अम, ये ना इतनी जल्दी खुलने भी नहीं देते किसी के सामने। I have done other talk shows, I have done podcasts, I do go for sessions. ये हर किसी के सामने इतना खुलने भी नहीं देते हैं। एंड आई बिलीव दैट मैं जो भी एक एक शब्द जो मैं बोलती हूँ वो इनका संचालित होता है। I don't plan anything. My diaries are almost empty. I carry a diary but it's empty all the time. But, um, एक एक शब्द ये उनका कहा हुआ होता है, उनका प्रेरित होता है। मैं माध्यम बनती हूँ। तो शायद, अ, आज की जो कॉन्वर्जेशन थी वो शायद आपके लिए थी।
हाँ। <laughs>
And, um, I am happy that मैं आपके साथ कुछ ऐसे मोमेंट साझा कर पाई, अ, जो बहुत डीप होते हैं, बहुत इंटेंस होते हैं। अम, लोग अक्सर नहीं समझ पाते उन मोमेंट्स को। और, अ, आई थिंक आज शायद उनका मन किया। आज आप जब मैं आई तो I mean I was honestly not expecting, आपने ऐसा लगा कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कब बात शुरू होगी इनकी। So I am, uh, very happy and, uh, very much in gratitude that, uh, and I really pray that you go a long way and आपको महादेव खूब तरक्की दें, स्वस्थ रखें, आपके परिवार को स्वस्थ रखें। और ऐसे ही ये, ये जो आप निमित्त बन गए हो ना अब इसके लिए, दैट हज़ारों लाखों लोग अब कम से कम जान तो लें कि ऐसी कोई चीज़ है, ऐसी कोई ऊर्जा है। और अगर हम, हमारे पास डिग्रीज नहीं हैं या हमारे पास पढ़ाई लिखाई हमने नहीं की या हमें किताबें पढ़ने का शौक़ नहीं है, तो भी भाव तो है, भक्त तो बन सकते हैं बैठे बैठे। So thank you for giving me this opportunity, Divas, and it was such a pleasure to be here on OMG. Thank you so much.
Thank you. Har Har Mahadev.
Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.
<laughs> Har Har Mahadev.